Good morning everyone, hope you all must be doing great. चलिए शुरू करते हैं chart revision for chapter 6 से 80C से लेकर 80U तक की बातें करेंगे बहुत जल्दी जल्दी प्रिसाइसली, ठीक है। और आ, काफ़ी अच्छे पॉजिटिव फीडबैक्स आ रहे हैं आपकी तरफ से कि आपको ये chartbook revision series काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रही है। चलिए शुरू करें चैप्टर 6 से। उससे पहले इंपॉर्टेंट बातें, प्लीज़ अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए, अपने फैमिली मेम्बर्स का ध्यान रखिए। जब तक बहुत ज़रूरत ना हो प्लीज़ घर से बाहर ना निकलें। बहुत ज़्यादा अर्जेंट है तभी आप घर से बाहर निकलें, अदरवाइज कोशिश करें कि आप ज़्यादातर काम अपने घर से ही ऑपरेट कर सकें, घर से ही कर सकें। देखिए सेकेंड वेव अगेन आप देख ही रहे हैं, इतने ज़्यादा केसेस आ रहे हैं पर डे। लास्ट टाइम कभी नहीं आए थे बट इस टाइम तो बहुत ज़्यादा केसेस आ रहे हैं। प्लीज़ अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिए। मास्क हमेशा यूज़ कीजिए और मास्क आप प्रॉपरली यूज़ कीजिएगा। इनफैक्ट आजकल तो डॉक्टर्स बोल रहे हैं कि आपको दो मास्क भी अगर यूज़ करने पड़े तो प्लीज़ उसको दो मास्क भी यूज़ कीजिए। मैंने भी इनफैक्ट आज दो मास्क यूज़ किए हैं, ठीक है। ये मेरा प्राइमरी मास्क है जो मैंने लगाया था, और जब मैं आज ऑफिस आया तो मैंने अपना सेकंड मास्क भी इसके ऊपर लगाया। कॉटन का मास्क है ये। जनरली आप एन नाइन्टी फाइव या कोई भी मास्क आप जो यूज़ करते हैं वो करें, बट प्रॉपरली यूज़ करें। ज़्यादा भीड़ में जाएं तो प्लीज़ दो मास्क भी यूज़ कर लीजिएगा, पर प्लीज़ अपना बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा। आपके पेरेंट्स को अगर बाहर जाना पड़ता है काम से तो उनको भी बोलिए कि बहुत ज़्यादा सावधानी रखने की ज़रूरत है, ठीक है। I know the situation is going worse, but please हम लोगों को बहुत पॉजिटिव रहना है। इस बीमारी से हमें सामना करना होगा। प्लीज़ किसी भी तरह के, uh, मैं बार बार you emphasis कर रहा हूँ कि प्लीज़ ऐसा बिल्कुल ना करें कि आप पार्टीज़ कर रहे हैं, गेट टुगेदर्स कर रहे हैं। मैंने कल ही देखा था कि मैं आ, जा रहा था तो मैंने देखा कुछ आ, बच्चे थे लगभग 18-20 साल के, आपकी एज के होंगे। हाँ, वो लोग गोलगप्पे खा रहे थे। गोलगप्पे you understand, पानी पूरी वो लोग खा रहे थे और मास्क नहीं था, सेल्फी वगैरह। इस समय प्लीज़ देखिए, इस समय सेल्फी वगैरह का टाइम बिल्कुल भी नहीं है, अपना ख्याल रखने का टाइम है। ऐसी स्टूपिडिटी प्लीज़ ना करें, ठीक है। चलें शुरू करें। और मुझे पता है कि आप अच्छे से जानते हैं, आप अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे अपना, ठीक है। You have to keep yourself safe. Coming to chart revision, section 80C, deduction in respect of investment 80C। अच्छा, मैं एक बार बता दूं आपको, जब हम चैप्टर 6 से पढ़ते हैं तो मैं इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड करता हूं, ठीक है। अपनी रेगुलर क्लास में हम ऐसे बातें करते हैं।
80C से लेकर जनरली 80G तक जो फैमिली आती है, पहले मैं 80C से लेकर 80U को हम लोग तीन पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। 80C से लेकर 80G तक की फैमिली जो आती है, जब यहाँ पर आपको डिडक्शन मिलती है तो यहाँ पर आप कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या कुछ आपका कैश आउटफ्लो होता है, यानी कि यहाँ पर this is investment based deduction. आपको कहीं ना कहीं पैसा लगाना होता है या पैसा स्पेंड करना पड़ता है, तब आपको ये डिडक्शन मिलती है। इसकी जो सेकेंड कैटेगरी है मेनली जहां पर 80I से लेकर 80 TTB तक की बातें होती हैं, 80I से लेकर 80 TTB ये सेकेंड कैटेगरी है। This is income based deduction, this is profit linked deduction, कि अगर आपकी कुछ इस तरह से इनकम आ रही है, कुछ इस तरह के बिजनेस हैं या कुछ इस तरह के सोर्स से इनकम आ रही है, तब आपको डिडक्शन मिलती है। I am again repeating, 80C से लेकर 80G तक it is investment based, investment based है। यहां पर आपको अगर डिडक्शन लेनी है तो आपको अपने कैश का आउटफ्लो करना पड़ेगा, पैसे खर्च करने पड़ेंगे, तब आपको डिडक्शन मिलेगी। बट 80I से लेकर 80 TTB, this is income based deduction, profit linked deduction भी बोलते हैं इसको, इनकम बेस्ड बोलें या प्रॉफिट लिंक्ड बोलें, this is profit linked deduction. अगर आपके इस तरह का बिजनेस है जिस तरीके का यहां पर बातें की जाती हैं, या फिर अगर आपकी उस पर्टिकुलर, अ, कैटेगरी की इनकम आती है तो आपको यहां पर डिडक्शन मिलती है, ठीक है। और, अ, CA Inter के लिए इसमें से काफी सारे सेक्शंस नहीं है उनके सिलेबस में बताऊंगा, बट CMA students के लिए और CS students के लिए वो सेक्शंस भी हैं। फिर एक लास्ट कैटेगरी आती है 80U, ये है अदर डिडक्शन का। यहां पर अगर असेसी हैंडीकैप्ड है, डिसेबल है, तो उसको डिडक्शन मिलती है 80U की। सो हम तीन कैटेगरीज में इसको देखते हैं। तो first I am starting with the first category, 80C से लेकर 80G, that is investment based deduction. Okay, अगर आप आए सेक्शन 80C पर, deduction in respect of investment, यहां पर आप लोग जानते हैं 80C अक्सर एग्जाम में आता है, काफी कॉमन डिडक्शन है, प्रैक्टिकली भी लोग काफी अवेल करते हैं 80C। ये डिडक्शन किसको मिलती है? ओनली फॉर इंडिविजुअल और एचयूएफ। सिर्फ इंडिविजुअल और एचयूएफ को मिलेगी, partnership firm, other form of assessee उनको नहीं मिलती है डिडक्शन। तो सबसे पहले याद कीजिएगा 80C is for individual. अच्छा आप बताइए रेसिडेंट या नॉन रेसिडेंट? दोनों, ठीक है, चाहे आप रेसिडेंट हैं या नॉन रेसिडेंट हैं, 80C सभी तरह के इंडिविजुअल और एचयूएफ को मिल जाती है।
मैक्सिमम डिडक्शन मिलती है 1,50,000 की। 1,50,000 से ज्यादा आप 80C नहीं ले सकते। और इनफैक्ट ये 1,50,000 की लिमिट 80C के साथ साथ एट्टी ट्रिपल सी और एट्टी सी सी डी वन भी शेयर करते हैं। ये बातें कहां पर लिखी हैं कि मैक्सिमम डिडक्शन आप 1,50,000 की ले सकते हैं, ये बातें लिखी हैं एट्टी सी सी ई में। एट्टी सी सी लिमिट फिक्स करता है, ठीक है। तीन सेक्शन दोबारा से रिपीट करें, एट्टी सी, एट्टी ट्रिपल सी और एट्टी सी सी डी वन, ठीक है। सी सी डी वन भी और सी सी डी टू भी है, बट हम उसको अभी इंक्लूड नहीं करेंगे इस लिमिट में, उनकी अपनी अलग लिमिट है। एट्टी सी से लेकर ट्रिपल सी और सी सी डी वन, इन तीनों में मैक्सिमम हम 1,50,000 की टोटल ओवरऑल डिडक्शन ले सकते हैं, इससे ज्यादा हम डिडक्शन नहीं ले पाएंगे, ठीक है। ओके, इंडिविजुअल और H U F maximum deduction 1,50,000 की मैंने यहाँ पर मेंशन भी किया है, एट्टी सी सी ई में ये मेंशनड है। कहाँ कहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, तो एट्टी सी में काफ़ी ज़्यादा, अ, हमें इन्वेस्टमेंट के लिए बताया गया है कि आप इस जगह पर इन्वेस्टमेंट कीजिए, या फिर अगर आप इस जगह पर अपने पैसे खर्च करते हैं तो आपको डिडक्शन मिल जाएगी, ठीक है। कहाँ कहाँ पर आप, अगर आप लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हैं, life insurance premium is very important. हम लोग अक्सर देखते हैं कि हमारे एग्जाम में एट्टी सी में लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम अक्सर आता रहता है, ठीक है, बहुत फ्रीक्वेंटली रिपीट होता है। लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम के बारे में कुछ और बातें भी हैं, मैंने यहाँ पर इसको व्हाइट कलर में शो किया है, थोड़ी देर में आता हूँ। पहले मैं ये बातें करता हूँ कि हम कहाँ कहाँ पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। Life insurance premium, deferred annuity plan, अब ये, आ, मैं सिर्फ रिवीजन पर्पस के लिए, आ, मैं आपको बता रहा हूँ ये क्लासेस, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं समझा पाऊंगा, ठीक है, कि ये डिफर्ड एन्युटी प्लान क्या होता है और बाकी पीपीएफ, सुकन्या समृद्धि स्कीम क्या होती है, वो बातें हम अपनी रेगुलर क्लास में करते हैं। यू कैन अंडरस्टैंड कि थोड़ा सा हम क्विकली रहने वाले हैं। Okay, LIC premium, deferred annuity plan, employee contribution, याद रखिए एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन नहीं, एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन। जब एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करता है स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में, एसपीएफ में, या रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में, या सुपर एनुएशन फंड में, which should be recognised, which should be approved, statutory होने चाहिए, तो अलाउड है एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन मतलब असेसी, असेसी जब वो खुद कंट्रीब्यूट करता है। अगर आप 80C में देखेंगे तो 80C में सारी बातें वही है, वही हैं कि खुद असेसी जब कंट्रीब्यूट करता है, खुद असेसी का पैसा आउटफ्लो हो रहा है, तब उसको डिडक्शन मिलती है, ठीक है। पब्लिक प्रोविडेंट फंड जिसको हम पीपीएफ कहते हैं, पीपीएफ में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, 1.5 लाख तक टोटल मिल जाएगी। अच्छा, क्या इन सबके लिए 1.5 लाख, 1.5 लाख ईच है या टोटल 1.5 लाख है? तो इन सबका टोटल मिलाकर 1.5 लाख है। इनफैक्ट 80C, triple C, CCD one तीनों मिलाकर 1.5 लाख से आप ज्यादा नहीं ले सकते।
Sukanya Samriddhi scheme girl child के लिए आप ओपन करते हैं ये। National saving certificate, ULIP unit linked insurance plan, mutual fund scheme, किसी भी म्यूचुअल फंड स्कीम में क्या नहीं, tax saving mutual fund scheme होती है, यहाँ पर आप इन्वेस्टमेंट करें। मिनिमम लॉक इन पीरियड यहाँ पर 3 साल रहता है, 3 साल से पहले पैसा आप विड्रॉ नहीं कर सकते ऐसी स्कीम्स में। तो इस तरह के अगर आप म्यूचुअल फंड्स खरीदते हैं तो आपको डिडक्शन मिलती है 80C में। Scheme of national housing bank, यहाँ पर भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं इनकी स्कीम्स में। Tuition fees again very important, ठीक है, this is full time education, part time education के लिए नहीं मिलता है ये, ठीक है। It should be a full time education, जैसे स्कूल की फीस है या कॉलेज की फीस है, वो सब अलाउड है यहाँ पर, मैक्सिमम 2 चिल्ड्रन के लिए, ठीक है, मैक्सिमम 2 चाइल्ड के लिए अलाउड है, ठीक है। Tuition fees is important, tuition fees को मैं मार्क कर देता हूँ कि दिस इज इंपॉर्टेंट, और इसमें से Sukanya is important, PPF is important, employ contribution is important, LIC is important, ठीक है, okay. Principal repayment of housing loan, जब आप हाउसिंग लोन लेते हैं, ठीक है, जब आप हाउसिंग लोन लेते हैं तो उसका इंटरेस्ट की डिडक्शन तो आपको 24B में मिल जाती है, इंटरेस्ट की डिडक्शन 24B में है, ठीक है। और हमारे पास इंटरेस्ट के लिए और सेक्शन है, 80 डबल ई और ई ए भी है, ठीक है, उसकी बातें भी करेंगे। बट जो आपका प्रिंसिपल रीपेमेंट है, जब आप जो जितना लोन लिया वो जब पैसा आप पे करते हैं, ठीक है, बिकॉज आप जब ईएमआई पे करते हैं तो EMI has two parts, one is interest and second is your principal repayment. तो प्रिंसिपल रीपे जब आप करते हैं तो उसकी डिडक्शन आपको 80C में मिलती है। फिक्स डिपॉजिट कराएं मिनिमम 5 इयर्स के लिए, पोस्ट ऑफिस डिपॉजिट स्कीम कराएं मिनिमम 5 इयर्स के लिए, नाबार्ड के बॉन्ड्स खरीदें, सीनियर सिटीजन स्कीम, ठीक है, सीनियर सिटीजन स्कीम रेसिडेंट्स के लिए है, तो ये सब अलाउड है। और बाद में ऐड हुआ है एनपीएस, न्यू पेंशन स्कीम। अब न्यू पेंशन स्कीम के लिए तो हम एक अलग सेक्शन पढ़ते हैं 80CCD, तो ये यहां पर कौन सी न्यू पेंशन स्कीम है, this is tier 2 account. Actually NPS new pension scheme में प्राइमरी अकाउंट होता है टीयर 1, टीयर 1, ठीक है। और जिन लोगों के पास एनपीएस स्कीम है वो अगर चाहें तो टीयर 2 अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं, टीयर 2 अकाउंट, ठीक है। Tier 2 is an add on account, आपको इसके बारे में लिखने के लिए नहीं आएगा, but you should know what it what it is. तो टीयर 2 अकाउंट एक एड ऑन अकाउंट होता है जिसके पास पहले से एनपीएस का टीयर 1 है, वही लोग टीयर 2 भी ऑप्ट कर सकते हैं। टीयर 2 में थोड़ा सा रिलैक्सेशन होता है, यहां पर आप कभी भी पैसे, अ, अपने इन्वेस्ट कर सकते हैं, कभी भी पैसे विड्रॉ भी कर सकते हैं, तो यहाँ पर चार्जेस वगैरह थोड़े से कम होते हैं टीयर 1 के मुकाबले। Otherwise you don't have to go into detail between tier 1 and tier 2, but yes tier 2 अब पहले यहाँ पर कोई टैक्स में रिलीफ नहीं मिलता था, बट बाद में इसको 80C में ऐड कर दिया गया है। हम CCD 1 भी पढ़ेंगे, सीसीडी पूरा पढ़ेंगे, 1, 1B और 2। यहाँ पर टीयर 1 की बातें होती है, यहाँ पर टीयर 1 अकाउंट है, but this is tier 2। अगर आप टीयर 2 में पैसा डिपॉजिट करा रहे हैं तो आपको 80C में डिडक्शन मिल जाएगी, ठीक है। तो ये कुछ मेजर इन्वेस्टमेंट्स थी जहां पर आप 80C में आप इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे। एलआईसी प्रीमियम जिसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में प्लीज़ याद रखिएगा, डिपेंड करता है कि आपने ये एलआईसी की पॉलिसी कब ली है, ठीक है, कब आपकी ये एलआईसी शुरू हुई है। अगर ये एलआईसी पॉलिसी शुरू हुई थी 1/4/2012, थोड़ी पुरानी पॉलिसीज है, ठीक है, क्योंकि because life insurance policy is a long term policy, हम अगले 10 साल, 20 साल, 25 साल के लिए कराते हैं ये, तो डिपेंड करता है कि पॉलिसी आपने कब ली है, ठीक है। जैसे मेरे पास एक एलआईसी पॉलिसी है जो 2007 से मैंने स्टार्ट की थी, अभी तक वो चल रही है, ठीक है, वो मैंने अगले 30 इयर्स के लिए ली थी, तो 2007 में मैंने वो ली थी। तो अगर, और उसकी प्रीमियम में इस साल भी, हर साल मैं उसकी प्रीमियम पे करता हूँ, तो डिपेंड करता है वो आपने पॉलिसी कब आपने शुरू की थी। तो अगर वो आपने पॉलिसी शुरू की थी 1/4/2012, ठीक है, मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स को बोलता हूं कि आप बस सिर्फ ये डेट याद रखिएगा 1/4/2012, बाकी की डेट्स आपको अपने आप याद हो जाएंगी। तो 1/4/2012 से अगर पुरानी पॉलिसी है, ठीक है, यानी कि अप टू 31 मार्च 2012 तक की पॉलिसी है, तो जितना भी आप उसका प्रीमियम पे करते हैं वो अलाउड है, मैक्सिमम 1.5 लाख, बट उसकी एक अपनी इंटरनल लिमिट भी है 20% ऑफ सम एश्योर्ड। तो जितने वैल्यू की, जितना वो कवर है उस पॉलिसी का, जिसे that we called sum assured, तो उसका सम एश्योर्ड का मैक्सिमम आप 20% तक ही आप अलाउ कर सकते हैं। अगर 20% से ज़्यादा प्रीमियम आप पे कर रहे हैं तो that excess will not be allowed, only 20% तक अलाउड होता है, ठीक है। फिर ये 2012 के बाद चेंज कर दिया गया, 1/4/2012 के बाद कर दिया गया 10%। पहले आप पहले 20 पुरानी पॉलिसीज के लिए 20% भी है, ठीक है। अगर जैसे कि मेरे पास वो पुरा-, पुरानी पॉलिसी है 2007 की मैं बता रहा था, तो उसके लिए तो 20% अलाउड है। बट फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने बाद में कोई पॉलिसी ली होती 2012 के बाद से, तो उसका कितना अलाउड होता, सिर्फ 10% ऑफ सम एश्योर्ड, सिर्फ 10% अलाउड है। अगले एक साल तक ये 10% रहा, सभी तरह की पॉलिसीज के लिए 10% रहा। बट बाद में एक साल के बाद, ठीक है, यहाँ पर लगा गवर्नमेंट को कि नहीं, जो लोग, अ, हैंडीकैप्ड हैं, जो लोग फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, उनके लिए प्रीमियम थोड़ा सा ज़्यादा होता है, तो उनके लिए हमें 10% को बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है, उनके लिए 15% कर दिया गया। तो प्लीज़ बताइए याद कर आप कैसे करेंगे, सिर्फ 1/4/2012 वाली डेट याद रखिएगा। 1/4/2012 से पुरानी पॉलिसीज के लिए 20 रहेगा, ठीक है। उसके एक साल के बाद, उसके एक साल के बाद तक, यानी कि 1/4/12 से लेकर 31 मार्च 2013 तक की पॉलिसीज के लिए 10% रहेगा, ठीक है। एक साल तक तो सबके लिए 10% था, फिर 13 के बाद से, एक साल के बाद से जो लोग फिजिकली हैंडीकैप्ड है, जो इंश्योर्ड है, जिसका इंश्योरेंस कराया, वो अगर फिजिकली हैंडीकैप्ड वगैरह है तो उस केस में उनके लिए 15% हो जाएगा और बाकी लोगों के लिए 10% ही रहेगा। तो 10% भी चल रहा है और जो लोग डिसेबल्ड हैं उनके लिए 15% चल रहा है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आप ये पॉलिसीज किस किस के लिए ले सकते हैं, तो यहाँ पर इंडिविजुअल, क्योंकि ये डिडक्शन सिर्फ इंडिविजुअल को मिलती है, तो इंडिविजुअल अपने लिए पॉलिसी ले सकता है, अपने स्पाउस के लिए ले सकता है, ठीक है, और अपने चिल्ड्रन के लिए ले सकता है। स्पाउस या चिल्ड्रन डिपेंडेंट है, नॉन डिपेंडेंट है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप वो डिडक्शन आप ले सकते हैं। हाँ, प्रोवाइडेड फॉर एग्जांपल आप अपने फॉर एग्जांपल अपनी पॉलिसीज, पॉलिसी का प्रीमियम पे किया, उसके लिए डिडक्शन ले रहे हैं, स्पाउस की पॉलिसी है उसका भी डिडक्शन ले रहे हैं। तो ऐसा नहीं कि दो लोग डिडक्शन ले पाएंगे, आप भी ले रहे हैं और असेसी की स्पाउस भी ले रही है, नहीं, कोई एक व्यक्ति इसकी डिडक्शन ले सकता है। तो individual, self, spouse, children, dependent, non dependent, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब लोगों के लिए वो डिडक्शन ले सकता है। याद रखिए, आपको एग्जामिनर कंफ्यूज करता है, आपको बोलेगा डिपेंडेंट पेरेंट्स हैं, डिपेंडेंट मदर है, डिपेंडेंट फादर है, उनकी पॉलिसी पे करे की है अगर असेसी ने, उसका डिडक्शन 80C में नहीं मिलता। अक्सर एग्जामिनर आपको यहां पर कंफ्यूज करने की कोशिश करेगा, पर प्लीज आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, ठीक है। एचयूएफ अगर किसी भी मेंबर के लिए प्रीमियम पे करता है तो उनके लिए वो डिडक्शन ले सकते हैं। So this was 80C, a very important section. Next section आता है, बहुत छोटा सा सेक्शन है, एटी ट्रिपल सी, ये पेंशन फंड के लिए है। ये भी ऑलमोस्ट सिमिलर सेक्शन 80C जैसा ही, ठीक है, बट यहाँ पर स्पेसिफिकली सिर्फ पेंशन फंड के लिए बोला गया कि अगर आप किसी भी, अ, इंश्योरेंस कंपनी से अगर कोई पेंशन फंड वाली स्कीम लेते हैं तो आप यहाँ पर भी पैसा डिपॉजिट कर सकते हैं और आपको डिडक्शन मिल जाएगी, मिल जाएगी 1.5 लाख तक। बट ये 1.5 लाख की डिडक्शन सेपरेट डिडक्शन नहीं है, ये इंक्लूडेड है 80C ट्रिपल सी मिलाकर 1.5 लाख, और इनफैक्ट 80 CCD 1 भी है। इन तीनों को मिलाकर आप मैक्सिमम 1,50,000 तक की डिडक्शन ले सकते हैं। ये डिडक्शन सिर्फ इंडिविजुअल को मिलती है, मैक्सिमम डिडक्शन 1.5 लाख। ये बात 80 CCE में लिखी है। 80 CC is the limit, is the restriction. 80 CC restriction लगाता है कि मैक्सिमम आप 1.5 लाख तक की डिडक्शन आप ले सकते हैं, ठीक है। This is pension fund. फिर आपको पता है कि बाद में, अ, पेंशन स्कीम इंट्रोड्यूस कर दी थी गवर्नमेंट ने, क्योंकि गवर्नमेंट ने कहा कि अब हम जो, जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं अब हम उनको पेंशन नहीं दिया क-, करेंगे, उनके लिए हम पेंशन स्कीम ला रहे हैं। अब पेंशन स्कीम में एम्प्लॉय आप भी कंट्रीब्यूट करें, हम लोग भी, एम्प्लॉयर भी कंट्रीब्यूट करेगा, और आपके रिटायरमेंट तक ये फंड इतना हो जाएगा, ये स्कीम में इतना ज़्यादा पैसा हो जाएगा कि आपको ये पैसा ही एक तरीके से इसका जो इंटरेस्ट आया करेगा वो पेंशन की तरह काम करेगा। तो न्यू पेंशन स्कीम लाई गई, सेक्शन 80 CCD में इसकी डिडक्शन भी मिली, मिलेगी, ठीक है। पहले ये स्कीम्स लाई गई थी सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के लिए, उसके बाद ये एक्सटेंड कर दिया गया था प्राइवेट एम्प्लॉयज के लिए भी जो नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं, और इनफैक्ट 80 CCD बाद में कर दिया गया था नॉन सैलरीड असेसी के लिए भी। नॉन सैलरीड असेसी का मतलब है कि अगर किसी की इनकम सैलरी से नहीं भी आती, ठीक है, जिनकी इनकम पीजीबीपी से या किसी और हेड से आती है, सैलरी से नहीं आती है, वो लोग भी अगर आप चाहें तो एनपीएस स्कीम में पैसे इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हैं, उनको ये डिडक्शन मिल जाएगी। कितनी डिडक्शन मिलेगी? 80 CCD के तीन पार्ट्स हैं, याद कीजिएगा, ठीक है। आपने आई बिलीव ये 80 CCD बहुत अच्छे से किया होगा because it is an important section. Revise करते हैं। 80 CCD के तीन पार्ट हैं, CCD 1, CCD 1B और CCD 2।
सीसीडी 1 और 1B दोनों, दो, ये दोनों, सॉरी, ये दोनों एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन है। जितना एम्प्लॉय कंट्रीब्यूट करता है या असेसी कंट्रीब्यूट करता है, असेसी कहना ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि वो एम्प्लॉय और नॉन एम्प्लॉय दोनों हो सकते हैं। तो जितना असेसी कंट्रीब्यूट करता है उसकी डिडक्शन है 80 सीसीडी 1 में और सीसीडी 1B में, और जितना एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है, जितना एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है उसकी डिडक्शन है सीसीडी 2 में। तो इतनी बातें समझ में आ गई, सीसीडी 2 सिर्फ एक सैलरीड असेसी के लिए तो मिल सकता है, नॉन सैलरीड असेसी के लिए सीसीडी 2 नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? बिकॉज उसका कोई एम्प्लॉयर नहीं होता। ठीक है, फॉर एग्जांपल किसी की पीजीबीपी इनकम आती है, जैसे मेरा एग्जांपल ले लेते हैं कि ठीक है मेरी पीजीबीपी की इनकम आती है तो मेरा कोई एम्प्लॉयर नहीं है, पहले मैं जॉब किया करता था, ठीक है, तब मैं सीसीडी 2 उस समय ले सकता था, ठीक है, बट अब नहीं ले सकता है, ठीक है, अब तो बहुत साल हो गए हैं। तो सीसीडी 2 जैसे मेरी इनकम पीजीबीपी से आती है, दूसरे हेड से आती है, बट नॉट फ्रॉम सैलरी, तो मैं, मैं डिडक्शन सीसीडी 1 में ले सकता हूं, सीसीडी 1B में ले सकता हूं, बट 2 में नहीं ले सकता। 2 में सिर्फ एक सैलरीड असेसी ले सकता है क्योंकि ये कंट्रीब्यूशन सिर्फ एम्प्लॉयर का है और एम्प्लॉयर के लिए तो सैलरी आना जरूरी है ना। ठीक है, सीसीडी 2 की बात पहले बातें कर लेते हैं। सीसीडी 2 की डिडक्शन कितनी मिलेगी? 10% ऑफ सैलरी। ठीक है, सैलरी का मतलब यहां पर कितना है? Basic salary plus DA forming part. ठीक है, वो हम सैलरी का मतलब यहां पर लेंगे। ठीक है, मैंने ऊपर दिया भी है, सैलरी का मतलब है basic salary plus DA forming part. तो यहां पर 80 सीसीडी 2 की क्या मैक्सिमम 1.5 लाख है? नहीं, 1.5 लाख तो सीसीडी 1 के लिए है। सीसीडी 2 की ऐसी कोई 1.5 लाख की लिमिट नहीं है, बट यहां पर एक छोटी सी अमेंडमेंट आई है, इनफैक्ट वो सैलरी के चैप्टर में आई है जिसको इफेक्ट यहां पर भी आएगा, अभी मैं बता रहा हूं उसको। सीसीडी 2 इन्होंने कहा कि एक लिमिट है 10% ऑफ सैलरी, 10% तक ऑफ सैलरी तक आप ये डिडक्शन ले सकते हैं जितना भी एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है। याद कीजिए आप इसको कैसे करते हैं। ठीक है, आपके एग्जाम में जब आता है कि एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है टुवर्ड्स न्यू पेंशन स्कीम, तो आप इसको कैसे करते हैं? पहले आप इसको अपनी सैलरी का पार्ट बना लेते हैं, पहले आपकी ग्रॉस सैलरी बन जाती है। ठीक है, जितना भी employer employer contribution, I am repeating, employer contribution, जितना भी एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट कर रहा है वो पहले आप अपनी सैलरी का पार्ट बनाइए। ठीक है, वो आपकी ग्रॉस सैलरी बन जाएगा, फिर सेक्शन uh, 16 में डिडक्शंस वगैरह मिलके, स्टैंडर्ड डिडक्शन वगैरह मिलके सैलरी आ जाती है, यानी कि वो आपकी सैलरी का पार्ट रहता है। बाद में जब आप चैप्टर 6 से 80C से लेकर 80U की डिडक्शन देते हैं तब आप इसमें डिडक्शन देंगे। 80 सीसीडी 2 में जितना एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट कर रहा है कितना, 10% ऑफ सैलरी। सैलरी का मतलब क्या, basic salary plus DA forming part. अगर सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो 14% ऑफ सैलरी। ठीक है, लास्ट ईयर वो चेंज आया था, आई बिलीव आपको पता था, इस साल की अमेंडमेंट नहीं है, लास्ट ईयर की ही थी। तो अगर वो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो 14% ऑफ सैलरी। यहां पर और कोई लिमिट नहीं होती थी, सिर्फ इतनी लिमिट है 10% ऑफ सैलरी या 14% of the salary as the case में भी।
बट आपको याद होगा अब एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन पर एक लिमिट आ गई है 7.5 लाख। 7.5 लाख कहां पर पढ़ा था हमने ये, ठीक है, अमेंडमेंट के लेक्चर में भी पढ़ा था और हमने ये बातें सैलरी में पढ़ते हैं कि अब अगर एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट कर रहा है towards RPF, recognise provident fund, recognise provident fund towards super approved superannuation fund या न्यू पेंशन स्कीम में, तो मैक्सिमम लिमिट 7.5 लाख की है। तो प्लीज आप देख लीजिएगा कि ये लिमिट आप 7.5 लाख से ज्यादा ना लें। फॉर एग्जांपल 10% ऑफ सैलरी आ रहा है, फॉर एग्जांपल 10% ऑफ सैलरी आ रहा है 10 लाख, तो क्या आप 10 लाख तक ले सकते हैं डिडक्शन? नहीं, मैक्सिमम ये 7.5 लाख तक ही लेंगे। और ये 7.5 लाख इंडिविजुअल सीसीडी 2 की लिमिट नहीं है, साथ साथ में ये RPF, employer contribution to RPF और साथ साथ में अप्रूव्ड सुपर एनुएशन फंड की लिमिट के साथ भी ये शेयर करेगा। ठीक है, तो 7.5 लाख तीनों लिमिट को मिलाकर है। क्लियर हो गया? ओके। सीसीडी वन, सीसीडी वन में है असेसी का कंट्रीब्यूशन, जितना असेसी कंट्रीब्यूट करता है, बट यहां पर वो मैक्सिमम डिडक्शन 1.5 लाख की ले पाएगा, वो हमने बातें की थी। 80C, ट्रिपल सी और सीसीडी वन की लिमिट 1.5 लाख की होती है। ये बातें कहां पर लिखी हुई हैं? सीसीई में लिखी हुई हैं। ठीक है, बट हाँ इसकी एक अपनी भी लिमिट है। कितनी लिमिट है? 10% ऑफ सैलरी। सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए 14 नहीं, सबके लिए 10% है। ठीक है, सीसीडी वन में लिमिट है 10% of salary, basic salary plus DA forming part. ठीक है, अब ये 10% ऑफ सैलरी तो बात हुई सैलरीड असेसी के लिए। नॉन सैलरीड असेसी के लिए क्या होगा? देखो नॉन सैलरीड असेसी को सीसीडी टू तो मिलता नहीं है, ठीक है, यानी कि सैलरीड असेसी को तो 10% यहां पर, 10% यहां पर, 20 मिल गया। बट नॉन सैलरीड असेसी बोलेगा सर मेरे लिए सीसीडी टू तो है नहीं, तो मेरे लिए क्या फायदा दे रहे हैं हम, तो हम इनको बोलेंगे ठीक है हम आपके लिए 20% कर रहे हैं, कर रहे हैं इस लिमिट को। तो देख लीजिएगा जो सैलरीड असेसी है उनके लिए 10% ऑफ सैलरी है और जो नॉन सैलरीड असेसी हैं उनके लिए 20% है। 20% ऑफ सैलरी नहीं, सैलरी तो उनकी आती नहीं है, 20% ऑफ जीटीआई, ग्रॉस टोटल इनकम का 20%। ठीक है, तो सीसीडी वन की मैक्सिमम लिमिट 1.5 लाख है, बट हाँ आपको ऐसी लिमिट भी 10% ऑफ सैलरी और 20% ऑफ सैलरी भी देखनी पड़ेगी। इनकेस अगर असेसी ने कंट्रीब्यूशन करा और वो अपने पूरी की पूरी डिडक्शन वो यहां पर सीसीडी वन में नहीं ले पाता, रीजन बीइंग क्या था सर 1.5 लाख की लिमिट एग्जॉस्ट हो गई थी या 10% वाली लिमिट एग्जॉस्ट हो गई थी, तो अगर वो सीसीडी वन में अपनी लिमिट नहीं ले पाता, फिर भी अगर वो कुछ और डिडक्शन लेना चाहता है जो आप उसकी अनएग्जॉस्ट रह जाती है, तो वो सीसीडी वन बी में ले सकता है। और वन बी में कितना डिडक्शन ले सकता है वो मैक्सिमम 50,000। ठीक है, क्या ये 1.5 लाख की लिमिट के अंदर आता है, उसके एक्स्ट्रा है, उससे एक्स्ट्रा है। ठीक है, तो 80 सीसीडी वन बी में आप 50,000 तक की डिडक्शन और ले सकते हैं असेसी का कंट्रीब्यूशन, असेसी का कंट्रीब्यूशन। ठीक है, मैं रिपीट करता हूं, 80C, 80 triple C, CCD तीनों ही इन्वेस्टमेंट बेस्ड डिडक्शन थी जहां पर एम्प्लॉय या असेसी इन्वेस्ट कर रहा है। सी, 80C, triple C और CCD 1 की लिमिट, CCD पूरा नहीं, CCD 1 की लिमिट मिलाकर 1.5 लाख तक की होती है। CCD 1B की एक्स्ट्रा लिमिट है 50,000 और CCD 2 अलग है, ठीक है, इसकी लिमिट कितनी है? 10% of salary basic plus DA forming part. CCD, CCD 2 सिर्फ सैलरीड असेसी को मिल पाएगा बिकॉज ये एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है। सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो 14% और आपको पता है कि एक ओवरऑल लिमिट भी है 7.5 लाख, ठीक है। Next part which is again important, ये भी इंपॉर्टेंट है कि अगर आप न्यू पेंशन स्कीम से पैसा विड्रॉ करते हो, ठीक है, न्यू पेंशन स्कीम से पैसा विड्रॉ करते हो तो क्या वो टैक्सेबल होगा या एग्जेम्प्ट होगा? तो यहाँ पर डिपेंड करता है कि आपने ये पैसा किस किस सर्कमस्टांसेस में विड्रॉ किया है और कितना विड्रॉ किया है। तो क्योंकि अलग-अलग टैक्सेबिलिटी है इसकी, दिस इज इंपॉर्टेंट, तो मैंने ये चार्ट फॉर्म में दिया है। इनकेस अगर एनपीएस से, न्यू पेंशन स्कीम से विड्रॉ हो रहा है डेथ ऑफ द सब्सक्राइबर, यानी कि जिसने, जिसके नाम से वो न्यू पेंशन स्कीम चल रही थी, अगर उसकी डेथ हो जाती है और उसके लीगल एयर को फिर ये पैसा मिलता है तो क्या टैक्सेबल होगा? द आंसर इज नो। उस केस में ये फुली एग्जेम्प्ट रहेगा। तो उस केस में ये फुली एग्जेम्प्ट है अगर, अगर असेसी की जिसके नाम से ये एनपीएस स्कीम चल रही थी सब्सक्राइबर, उसकी डेथ हो जाती है। या फिर अगर सब्सक्राइबर यहां से पैसा विड्रॉ करके दूसरी नोटिफाइड स्कीम में अगर पैसा लगा देते हैं, दूसरी री इन्वेस्ट कर देते हैं दूसरी एन्युटी स्कीम में, तो भी ये एग्जेम्प्ट रहेगा। यानी कि आपने एनपीएस से पैसा निकाला और दूसरी नोटिफाइड एन्युटी स्कीम में पैसा लगा दिया तो भी ये एग्जेम्प्ट रहेगा। बट इन केस ये दोनों केसेस नहीं हैं और फिर भी सब्सक्राइबर पैसा विड्रॉ कर लेता है, तो हम उससे पूछेंगे कि आपने क्या सारा का सारा पैसा विड्रॉ करके अपनी स्कीम बंद करा दी है या फिर पार्शियल विड्रॉ किया है। तो इन केस अगर उसने पार्शियल विड्रॉ किया है तो हम उसका टैक्सेबल करेंगे 75% या 100%, वो डिपेंड करता है कि वो सैलरीड असेसी है नॉन सैलरीड असेसी है। दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, ये दोनों केसेस नहीं थे, नॉर्मल केस था और उसने अपना पार्शियल पैसा विड्रॉ कराया है, तो अगर वो सैलरीड असेसी है तो जितना भी उसने पैसा विड्रॉ कराया है उसका 75% टैक्सेबल हो जाएगा, 25% एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और अगर वो नॉन सैलरीड असेसी है तो जितना भी पैसा विड्रॉ किया है पार्शियल विड्रॉल 100% टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। अगर उसने पूरा कंप्लीट विड्रॉल करा दिया है, यानी कि उसने अपना एनपीएस स्कीम बंद करा दी है और वो उसने एनपीएस से ऑप्ट आउट कर लिया है, तो उस केस में जितना भी पैसा मिलेगा उसका 40% टैक्सेबल होगा और 60% एग्जेम्प्ट हो जाएगा। So this percentage is quite important, आपको इसको एक दो बार पढ़ना पड़ेगा अच्छे से, आपको ये परसेंटेज याद होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं चाहूंगा कि आप छोटा सा चार्ट इसका आप खुद बना लें, ठीक है। यहाँ पर वीडियो को आप पॉज भी कर करिए, यहाँ पर इसको खुद बना लीजिए जिससे कि आपको याद हो जाए कि कितना परसेंट टैक्सेबल है, ठीक है।
Okay, now I am coming to next section, 80D पर आ रहा हूं मैं, ठीक है। सी की बातें खत्म हो गई, अब हम 80D पे आ रहे हैं। और आपको पता है कि 80D थोड़ी सी बीमारों की फैमिली है। 80D बीमारों की फैमिली का मतलब यहाँ पर कुछ मैं डिजीज की, डिसेबिलिटी की, बीमारियों वगैरह की, हेल्थ की बातें करूंगा, ठीक है। 80 तीन सेक्शंस मेनली हमने पढ़ने हैं यहाँ पर, 80D, 80DD और 80DDB, ठीक है। शुरू करें। Section 80D is your health insurance premium. इसको आप मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम के नाम से भी जानते हैं, एक्सीडेंटल इंश्योरेंस प्रीमियम के नाम से भी जानते हैं। तो इनकेस अगर असेसी हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करता है तो उसको डिडक्शन मिलेगी 80D की। 80D में वो अगर पैसे पे करता है अपने लिए, अपने स्पाउस के लिए या अपने डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए, यहाँ पे नॉन डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ डिपेंडेंट चिल्ड्रन होने चाहिए, तो उनके लिए डिडक्शन मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर वो अपने पेरेंट्स के लिए भी पैसा पे करते हैं तो भी हेल्थ इंश्योरेंस उनके लिए लेते हैं तो उनकी भी डिडक्शन मिल जाएगी, ठीक है। तो देखिएगा 80D की डिडक्शन मिलती है इंडिविजुअल को या फिर एचयूएफ को। अगर आप पे करते हैं, एचयूएफ अपने मेंबर्स के लिए पे कर सकता है, इंडिविजुअल किस किस के लिए पे कर सकता है, इंडिविजुअल अपने लिए, स्पाउस के लिए और डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए पे कर सकता है, या फिर पेरेंट्स के लिए पे कर सकता है। पेरेंट्स डिपेंडेंट और नॉन डिपेंडेंट दोनों हो सकते हैं, यहां पर ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। याद रखिएगा 80C में हमने बातें की थी, वहां पे पेरेंट्स को इंक्लूड नहीं किया गया था, यानी कि अगर आप एलआईसी प्रीमियम पे करते हैं पेरेंट्स की, it is not allowed under 80C, but in case medical insurance premium pay करते हैं पेरेंट्स की तो अलाउड होगा। 80D में, 80D में मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम अलाउड है पेरेंट्स के लिए भी। अच्छा, इसको अलग अलग क्यों लिखा गया है? क्योंकि प्रैक्टिकली ऐसा ही होता है, प्रैक्टिकली ऐसा ही होता है। जैसे कि मेरा, मैं अपना एग्जाम्पल देकर समझा समझा देता हूं आपको, ठीक है। मैं मैं भी दो इंश्योरेंस लेता हूं, एक हेल्थ, मैं हेल्थ इंश्योरेंस की बातें कर रहा हूं, ठीक है। दो इंश्योरेंस मुझे लेने पड़ते हैं, एक तो अपना, ठीक है, अपनी वाइफ का और मेरे दोनों बच्चों का, ठीक है। तो चार लोग एक इंश्योरेंस में कवर्ड हैं, ठीक है। अगर मुझे अपने पेरेंट्स का इंश्योरेंस लेना होता है, ठीक है, जो मैं लेता हूं, उसके लिए मुझे कुछ ज्यादा प्रीमियम पे करनी पड़ती है, बिकॉज जो इंश्योरेंस कंपनीज हैं वो लोग भी देखते हैं कि वो किसका इंश्योरेंस कर रहे हैं, ठीक है। अगर वो इंश्योर्ड, ठीक है, सीनियर सिटीजन है, उनकी एज ज्यादा है, तो उनके लिए प्रीमियम हाई होता है, उन लोगों के लिए प्रीमियम हाई होता है। तो जितना एक प्रीमियम जाता है मेरा, मेरी वाइफ का और मेरे दोनों बच्चों का, ठीक है, कंसोलिडेटेड लमसम अमाउंट प्रीमियम जाता है, और जो मेरे मदर और फादर का प्रीमियम जाता है वो ज्यादा होता है, ठीक है, वो ज्यादा होता है क्योंकि उनकी एज ज्यादा है, ठीक है। तो जनरली दो हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम मुझे लेने पड़ते हैं। तो उसी तरीके से प्रैक्टिकली ये ऐसे ही चलता है। अच्छा, क्या अलग अलग इंश्योरेंस भी ले सकते हैं? हाँ, ले सकते हैं, बट जनरली फायदा उसी में है कि आप एक साथ कवर लें तो ज्यादा फायदा होता है।
तो इसी तरह जैसे, क्योंकि ये प्रैक्टिकली ऐसा चलता है तो 80D ने भी ऐसे ही अपना सेक्शन बनाया हुआ है कि सेल्फ, स्पाउस और डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए अलग लिखना है, पेरेंट्स के लिए अलग करना है, ठीक है। कितना, जितना भी आप हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करते हैं उसके लिए आप डिडक्शन ले सकते हैं, बट मैक्सिमम 25,000 रुपीज तक, मैक्सिमम 25,000 रुपीज तक। बट हाँ, अगर जिसका हमने इंश्योरेंस लिया है, अगर वो उसमें से कोई भी एक सीनियर सिटीजन है, उसमें कोई भी एक सीनियर सिटीजन है, और सीनियर सिटीजन आपको पता है जहां पर भी ये सीनियर सिटीजन के बेनिफिट आते हैं तो वहां पर ये कहते हैं सीनियर सिटीजन हो प्लस रेसिडेंट हो, ठीक है। तो यानी कि अगर वो व्यक्ति सीनियर सिटीजन है प्लस रेसिडेंट है तो ये लिमिट डबल हो जाती है, 50,000 तक हो जाती है। तो असेसी अपने लिए, स्पाउस के लिए और डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए ले सकता है, मैक्सिमम डिडक्शन 25,000 की मिलेगी। बट अगर फॉर एग्जांपल असेसी खुद एक सीनियर सिटीजन है या उसके स्पाउस सीनियर सिटीजन है तो ये लिमिट 50,000 हो जाएगी, ठीक है। ये लिमिट अलग है, ठीक है। Spouse, self, spouse, dependent children, इसको मैं फैमिली बोल देता हूँ, ठीक है। पेरेंट्स भी फैमिली है बट सिर्फ समझाने के लिए, ठीक है। ऑब्वियसली पेरेंट्स तो मेन फैमिली है, बट सिर्फ मुझे समझाने के लिए मैं ऐसा बोल देता हूँ कि जो असेसी की फैमिली है, ठीक है, ऐसा बोलना नहीं चाहिए, ठीक नहीं लग रहा मुझे ये बोलना, ठीक है, पेरेंट्स को अलग रखा गया है बस, ठीक है। आ, तो सेल्फ, स्पाउस या डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए 25,000 या 50,000 डिपेंड करता है सीनियर सिटीजन है। पेरेंट्स के लिए 25,000 अलग, ठीक है, और पेरेंट्स में से कोई भी अगर सीनियर सिटीजन है जिसका हमने इंश्योरेंस कराया है तो सीनियर सिटीजन हो प्लस रेसिडेंट हो तो वो लिमिट 50,000 हो जाती है। यानी कि टोटल लिमिट कितनी हो जाएगी 80D में? आ, तो दोनों कॉम्बिनेशन बन सकते हैं, जैसे 25,000 25,000 50,000 लिमिट हो जाएगी, या फिर हो सकता है जैसे मेरे केस में, ठीक है, मेरे पेरेंट्स सीनियर सिटीजन है तो मेरे केस में मेरी लिमिट क्या हो जाएगी, ठीक है, सेल्फ स्पाउस डिपेंडेंट चिल्ड्रन के केस में मेरी लिमिट 25 और पेरेंट्स की लिमिट 50,000, यानी कि 75,000, ठीक है, 25 प्लस 50 मैक्सिमम 75,000 हो गई, ठीक है। इनकेस जब मैं 60 साल का हो जाऊंगा तो ये मेरे लिए भी लिमिट 50,000 हो जाएगी और मेरे पेरेंट्स के लिए 50,000, उस केस में 1 लाख भी हो सकती है लिमिट, ठीक है। सब लोग समझ गए, ये लिमिट अलग है, ये लिमिट अलग है। दूसरी बात याद रखिएगा, यहां पर ये कहते हैं कि हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम आप पे कर रहे हैं किसी भी इंश्योरेंस कंपनी से या सेंट्रल गवर्नमेंट की हेल्थ स्कीम्स होती हैं, अगर आप वहां पर प्रीमियम पे कर रहे हैं या आपका पैसा जा रहा है सैलरी से, तो वो सब अलाउड होता है यहाँ पर 80D में। प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप, जो लोग अपना हेल्थ चेकअप कराते रहते हैं, ठीक है, क्या वो हम पैसा पे करते हैं, क्या वो भी अलाउड है? द आंसर इज यस, वो भी अलाउड है, मैक्सिमम 5,000 तक। 5,000 किसके लिए सर? इनके लिए अलग, इनके लिए 5,000 अलग नहीं, वो टोटल लिमिट 5,000 की है, सबके लिए 5,000 की है।
और मैं आपको बता दूं वो लिमिट इस 25 या इस 25 या 50 के विद इन ही है, एक्स्ट्रा लिमिट नहीं है। आप ऐसे नहीं कह सकते कि सर वो प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के लिए 25 प्लस 5, नहीं, वो इसी 25 में, यानी कि ये ओवरऑल लिमिट्स हैं। यहां पर ये बोला गया है कि आप हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे करें वो भी अलाउड है। अगर आप प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप के लिए चेकअप वगैरह कराते हैं, जैसे चेकअप कैंप्स लगते हैं वहां पर जाते हैं, आप इसके लिए पैसा पे करें तो वो भी अलाउड होगा, 5000 तक होगा, बट सबका मिलाकर 5000 होगा, सबका मिलाकर 5000 होगा। और दूसरी बात, वो कोई एक्स्ट्रा 5000 नहीं है, वो इसी लिमिट का पार्ट होगा, ठीक है। और हाँ, प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप को अगर आपने कैश में पे किया तो भी अलाउड है, बट ये हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम कैश में पे नहीं होनी चाहिए। अगर हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम कैश में पे हुई तो अलाउ नहीं करेंगे। प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप अलाउड है कैश में। Payment should be other than cash. ये जो हेल्थ इंश्योरेंस, मेडिकल इंश्योरेंस की प्रीमियम पे करें, it should not be by way of cash, इसको चेक वगैरह से पे करें। प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप आप कैश में पे कर सकते हैं, 5000 तक अलाउड है, ठीक है, सबके लिए, पेरेंट्स को मिलाकर सबके लिए 5000 तक ही अलाउड होता है, ठीक है। दूसरी बात, जैसे कुछ जैसे सीनियर सिटीजन्स होते हैं, ठीक है, सीनियर सिटीजन या स्पेसिफिकली सुपर सीनियर सिटीजन, जब कोई 80 इयर्स के आसपास हो जाता है, 80 90 के आसपास हो जाता है, तो उस समय हॉस्पिटलाइज, क्योंकि एज बहुत ज़्यादा हो गई है, तो उस समय हॉस्पिटलाइज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इंश्योरेंस कंपनी मना कर देती है कि सर आ, जो जिस व्यक्ति का आप इंश्योरेंस कराना चाहते हैं उसकी एज बहुत ज़्यादा है, हम उनका इंश्योरेंस नहीं कर सकते, हमें नुकसान हो जाएगा। तो अगर कोई ऐसे ऐसी eighty, eighty, eighty five years का 102 नॉट आउट है, ठीक है, या अमिताभ बच्चन 102 नॉट आउट है, या ऋषि कपूर है 75 80 इयर्स का उस समय, but Rishi Kapoor is no more, no more now. तो इन लोगों का इंश्योरेंस, इंश्योरेंस कंपनी मना कर देती है। तो फिर क्या करें, फिर 80D तो मिल नहीं पाएगा। तो यहां पर 80D ने यह भी बोला कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनके जो मेडिकल एक्सपेंडिचर के ऊपर खर्चा हो रहा है उसको हम मानेंगे इंश्योरेंस की तरह ही आप प्रीमियम पे कर रहे हैं, मतलब मेडिकल एक्सपेंडिचर भी उन लोगों के लिए अलाउड होते हैं। तो deduction for medical expenditure for resident senior citizen, resident senior citizen के लिए अगर मेडिकल एक्सपेंडिचर कराए जा रहे हैं वो भी अलाउड है, और वो भी सीनियर सिटीजन है तो 50,000 तक अलाउड हो जाएगा, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा, जा सकता है, जनरली मैं आपको बता दूं ये हेल्थ इंश्योरेंस ना एक साल के होते हैं, because these are general insurance. General insurance की कैटेगरी में आता है, एक साल के बाद होते हैं, एक साल के बाद लैप्स हो जाते हैं, ठीक है। बट हाँ, कुछ इंश्योरेंस आजकल होने लगे हैं, कुछ कंपनीज क्या करती हैं वो 2 साल के लिए, 3 या 3 साल के लिए भी इंश्योरेंस कर, करती हैं आजकल। तो फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने कोई हेल्थ इंश्योरेंस की प्रीमियम पे की फॉर 3 इयर्स, तो मैंने जितना अमाउंट पे किया क्या मुझे उसकी डिडक्शन मिल जाएगी? मिल तो जाएगी बट प्रोपोर्शनेटली मिलेगी, यानी कि मैं उसको अगर मैंने 3 साल के लिए पे किया तो मैं उसको डिवाइड बाय 3 करूंगा, ठीक है, डिवाइड बाय 3 करके जो अमाउंट आएगा वो इस साल डिडक्शन, फिर नेक्स्ट ईयर डिडक्शन, फिर नेक्स्ट ईयर डिडक्शन, ठीक है। यानी कि जितना आप इस साल के लिए पे कर रहे हैं आपको डिडक्शन सिर्फ उतनी मिलेगी, एक साल से ज्यादा के लिए पे किया है तो प्रोपोर्शनेटली मिल पाएगी, ठीक है। This was 80D, important section है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। 80 डबल डी ठीक ठाक है, आ सकता है नहीं भी आ सकता, मतलब फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी कम है इसकी आती है। 80 डबल डी क्या होता है, ठीक है, डी डी डिसेबल्ड डिपेंडेंट, दोबारा से डी डी डिसेबल्ड डिपेंडेंट। अगर असेसी के ऊपर कोई व्यक्ति डिपेंडेंट है, ठीक है, कौन है, उसके फैमिली मेंबर्स। फैमिली मेंबर्स में कौन कौन, ठीक है, स्पाउस, चिल्ड्रन, ब्रदर सिस्टर या पेरेंट्स। दोबारा से रिपीट कर रहा हूं, spouse, children, brother sister, siblings या फिर पेरेंट्स। अगर ये लोग डिसेबल हैं और असेसी के ऊपर डिपेंडेंट हैं तो असेसी यहां पर फ्लैट डिडक्शन ले सकता है 75,000 की। फ्लैट डिडक्शन है 75,000 इररिस्पेक्टिव ऑफ द एक्सपेंडिचर। अगर एक्सपेंडिचर 10,000 हुआ है, 20,000 हुआ है, 1 लाख हुआ है, 2 लाख हुआ है, मैक्सिमम 75,000 की आप डिडक्शन फ्लैट, मैक्सिमम नहीं फ्लैट है ये, ठीक है, फ्लैट डिडक्शन 75,000 की ले सकते हैं। अगर वो व्यक्ति जो, अ, डिसेबल है, अगर वो सीवियरली डिसेबल्ड है, सीवियर, सीवियर डिसेबल्ड का मतलब होता है कि, अ, उस पर्टिकुलर डिसेबिलिटी से 80% या उससे ज्यादा इफेक्टेड है। जैसे for example blindness, blindness disability में आती है, तो अगर फॉर एग्जांपल कंप्लीट ब्लाइंडनेस है तो वहां पर कुछ होता है पार्शियल ब्लाइंडनेस है कि 60%, 70%, 80%, 90%, तो इन केस अगर वो 80% या 80% से ज्यादा है तो उस केस में कहते हैं कि व्यक्ति सीवियरली डिसेबल्ड है। तो if that person is severely disabled तो उस केस में डिडक्शन का अमाउंट हो जाता है 1,25,000 रुपीज। तो फ्लैट डिडक्शन है 75,000 की या फिर 125 की in case of severe disability, और ये फ्लैट डिडक्शन है। नेक्स्ट सेक्शन है 80DDB। 80DDB medical treatment of prescribed disease. तो यहाँ पे कुछ प्रिस्क्राइब्ड डिजीज हैं लाइक कैंसर, ठीक है, एचआईवी एटसेट्रा। तो अगर, uh, न्यूरो प्रॉब्लम्स है कुछ यहाँ पर, तो you don't have to go in that detail की कौन कौन सी प्रिस्क्राइब्ड डिजीज, बस you should know what is, uh, की the word prescribed disease. In case the assessee or his family members is suffering from any prescribed disease, उनके लिए जो मेडिकल एक्सपेंडिचर्स का खर्चा होता है that is also allowed under 80DDB। जितना भी एक्सपेंस हुआ है, जितना भी एक्सपेंस हुआ है, या 40,000 या 40,000 which ever is lower, यानी कि मैक्सिमम डिडक्शन यहाँ पर 40,000 की मिलेगी। किसको मिलेगा? इंडिविजुअल और एचयूएफ को, प्रोवाइडेड वो रेसिडेंट हो, ठीक है, वो रेसिडेंट होने चाहिए। Actual amount of medical treatment या 40,000 rupees whichever is lower. In case जो व्यक्ति है that person is suffering from prescribed disease, अगर वो सीनियर सिटीजन है, रेसिडेंट है, रेसिडेंट सीनियर सिटीजन, आपको पता है सीनियर सिटीजन के साथ साथ हमेशा जहां पर इनको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलते हैं टैक्स के, तो वहां पर रेसिडेंट भी आना चाहिए। तो रेसिडेंट सीनियर सिटीजन है तो वो डिडक्शन वन लाख तक, ठीक है, वो वन लाख तक आप ले सकते हैं, यानी कि चालीस हजार अगर सीनियर सिटीजन नहीं है, सीनियर सिटीजन है प्लस रेसिडेंट है तो एक लाख तक ये डिडक्शन ले सकते हैं। सो दिस वाज एटी डी। इसलिए मैं थोड़ा बीमारियों एटी डी को थोड़े बीमारियों वाली फैमिली बोलता हूँ। यहाँ पर मेनली बीमारी की बात, हेल्थ वगैरह की बातें होती हैं, ठीक है। 80C की हमने फैमिली की तो हमने ऑलमोस्ट सिक्स सेक्शंस कंप्लीट किए अभी, 80C, triple C, CCD and 80D, double D और डीडीबी। चलिए नेक्स्ट सेक्शन पर चलते हैं। मेनली इंटरेस्ट से रिलेटेड बातें होंगी, ब्याज, लोन, ठीक है, जो आप इंटरेस्ट पे करते हैं उससे रिलेटेड मैं बातें करूंगा। तो यहां पर हमें चार सेक्शंस डिस्कस करने हैं एट्टी ई में। एट्टी ई लोन अगर लिया है फॉर हायर एजुकेशन, मतलब एजुकेशन लोन, एटी डबल ई और ई ई ए। एटी डबल ई थोड़ा सा अब मुझे नहीं लगता ये पूछा जाना चाहिए, थोड़ा पुराना सेक्शन हो गया है, मतलब ऐसे नहीं कि इसका इफेक्ट खत्म हो गया, इसका इफेक्ट तो है, थोड़ा पुराना हो गया इसलिए इसलिए पूछा नहीं जाना चाहिए। एटी ई ई ए में छोटी सी एक अमेंडमेंट भी आई है, तो इसलिए थोड़ा ये सेक्शन इंपॉर्टेंट हो जाता है। ई ई भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बारे में है ये, ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है। चलिए शुरू करते हैं एटी ई की family. Okay, eighty E loan for higher education, loan for higher education, higher education का मतलब है ट्वेल्थ के बाद की एजुकेशन। इनकेस असेसी अपने लिए, अपने लिए, ठीक है, आगे हायर, हायर एजुकेशन के लिए वो लोन लेता है, या अपने फैमिली मेंबर्स के लिए, फैमिली मेंबर्स में स्पाउस आ सकता है, चिल्ड्रन आ सकते हैं, ब्रदर सिस्टर आ सकते हैं, या जिसके लिए भी वो लीगली लायबल है, अगर वो किसी स्टूडेंट को अडॉप्ट करता है कि इसके पढ़ाई का खर्चा मैं करूंगा, तो वो लोग भी यहां पर कवर्ड हैं, ठीक है। अगर असेसी इन लोगों के लिए भी एजुकेशन लोन लेता है तो ये डिडक्शन मिल जाएगी कि, किसकी, इंटरेस्ट पोर्शन की, जितना भी वो इंटरेस्ट जा रहा है उस लोन का वो डिडक्शन मिल जाएगी। कब से मिलेगी? एजुकेशन लोन जनरली कैसे होते हैं, एकदम इसकी ईएमआई पे करना शुरू नहीं होता। जनरली एजुकेशन लोन में ऑप्शन होता है, या तो आप अभी अगर आप लोन ले रहे हैं तो अभी से ईएमआई पे करना शुरू कर सकते हैं, या फिर जब आपका वो कोर्स कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद से आप ईएमआई पे करना शुरू कर सकते हैं। वो खैर डिपेंड करता है कि बैंक के साथ आपका क्या एग्रीमेंट हुआ है, बट हाँ, जब कभी भी आप ये ईएमआई पे करना शुरू करेंगे, जितना आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं उसकी डिडक्शन मिल जाएगी। और जिस साल से आप ये फर्स्ट ईएमआई पे करेंगे, जिस साल से ये फर्स्ट अपना ये पैसे पे करना शुरू करेंगे बैंक को, उस साल से लेकर आप टोटल आठ साल तक ये डिडक्शन ले सकते हैं। अगर जनरली ये लोन पांच, छह, सात साल के, आठ साल के लिए होते हैं, तो यहां पर आठ साल तक डिडक्शन मिलेगी। इनकेस अगर वो लोन फॉर एग्जांपल दस पंद्रह साल के लिए जा रहा है तो मैक्सिमम आप आठ साल तक ले सकते हैं। आठ साल कहां से शुरू करना है आपको? जिस साल आप फर्स्ट टाइम इसको पे करना शुरू करते हैं।
तो एलिजिबल असेसी एक इंडिविजुअल है जिसने लोन लिया है अपने लिए, स्पाउस के लिए, चिल्ड्रन के लिए, या कोई भी अडॉप्टेड स्टूडेंट जिसके लिए वो लीगली लायबल है। ब्रदर सिस्टर भी यहाँ पर आ सकते हैं, या कोई भी दूसरा स्टूडेंट है जिसके लिए वो लीगली अडॉप्ट करा है उसने कि हाँ मैं इसकी पढ़ाई का खर्चा करूंगा। लोन लिया गया किसी बैंक से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, गवर्नमेंट से, या किसी अप्रूव्ड चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन से। कुछ एनजीओज होती हैं जो हेल्प करती हैं, सब्सिडाइज रेट पर वो इंटरेस्ट प्रोवाइड करती हैं, इस तरह के लोन प्रोवाइड करते हैं। तो अगर हमने अप्रूव्ड चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन से लोन लिया है तो भी अलाउड होगा, ठीक है। सिर्फ इंटरेस्ट पोर्शन अलाउड है और मैक्सिमम आठ साल। आठ साल कहां से शुरू करना है? जिस साल से आप फर्स्ट ईएमआई पे करना शुरू करेंगे, टोटल आठ साल। This was for education loan. Eighty double E और ईईए दोनों होम लोन के लिए, अगर आप होम लोन लेते हैं और अगर आप फर्स्ट टाइम अपने लिए घर खरीद रहे हैं, यानी कि फर्स्ट टाइम होम बायर्स के लिए आया, तो एटी डबल ई आया कि कोई भी इंडिविजुअल जो पहली बार अपने लिए घर खरीद रहा है और लोन सैंक्शन होना चाहिए बिटवीन वन फोर सिक्सटीन टू थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन, ठीक है। अब तो काफी साल हो गए हैं, तो अगर ये 2016 और 17 के बीच में वन फोर सिक्सटीन से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च सेवनटीन तक लोन सैंक्शन हुआ था, सर अब तो ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा। अरे होगा ना एप्लीकेबल। फॉर एग्जांपल अगर किसी असेसी ने इस बीच लोन लिया था तो लोन तो चल रहा होगा अगले 10 15 20 साल के लिए, तो हर साल ये डिडक्शन ले सकता है। और मैं आपको बता दूं ट्वेंटी फोर बी में भी डिडक्शन मिलती है, ठीक है। मैक्सिमम डिडक्शन आपको पता है, सेल्फ ऑक्यूपाइड घर है, पहली बार खरीद रहा है, दो लाख की होगी, ठीक है, दो लाख की डिडक्शन होगी। उसके अलावा अगर उसने ज्यादा इंटरेस्ट पे करा है तो जो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट वो पे करता है, क्योंकि ट्वेंटी फोर बी तो लिमिटेड है, तो वो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट अगर वो पे करता है तो उसकी डिडक्शन वो यहाँ पर एटी डबल ई में ले सकता है, बट मैक्सिमम पचास हजार की डिडक्शन है ये, ठीक है, मैक्सिमम पचास हजार की डिडक्शन है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि जो आप लोन लें थर्टी फाइव लाख तक का लोन आप ले सकते हैं, उससे ज्यादा का आपने लोन लिया है तो आपको ये डिडक्शन नहीं मिलेगी। और प्रॉपर्टी की वैल्यू जो स्टैम्प वैल्यू उसकी पचास लाख से ज्यादा की ना हो, ठीक है। एटी डबल ई मुझे नहीं लगता कि अब आपसे पूछा जाना चाहिए, बट स्टिल आप इसको एक दो बार पढ़ सकते हैं, ठीक है, बहुत आसान है। ईईए आ सकता है, इसमें एक छोटी सी अमेंडमेंट भी आई है, ठीक है, ऑलमोस्ट काफी ज्यादा सिमिलर है ये एटी डबल ई की तरह ही ईईए। यहाँ पर भी इंडिविजुअल जो अपने लिए पहली बार घर खरीद रहा है उसको ये डिडक्शन मिल जाती है, ठीक है। लोन सैंक्शन हुआ हो वन फोर नाइनटीन से पहले था थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी तक, बट इसमें एक साल एक्सटेंड कर दिया गया है। तो बस एक छोटी सी अमेंडमेंट आई है कि यहाँ पर एक साल एक्सटेंड कर दिया गया है। वन फोर, काफी स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे हैं सर ये चार्ट रिवीजन अमेंडेड अमेंडमेंट्स कवर्ड हैं क्या? ऑब्वियसली कवर्ड हैं। जब हम लोग इसको ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए कर रहे हैं तो ऑब्वियसली इसमें अमेंडमेंट सारी कवर्ड हैं जो हमारे ट्वेंटी ट्वेंटी वन के एग्जामिनेशंस के लिए एप्लीकेबल हैं। Okay, loan must be sanction between one four nineteen से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक, ठीक है, एक साल बढ़ा दिया गया है, पहले ट्वेंटी ट्वेंटी था, अब ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक कर दिया गया है। मैक्सिमम प्रॉपर्टी की वैल्यू फोर्टी फाइव लाख तक भी है तो चलेगा, फोर्टी फाइव लाख से ज्यादा की है तो आपको एटी ईईए नहीं मिल पाएगा। और कितनी डिडक्शन ले सकते हैं? वन पॉइंट फाइव लाख की, यानी कि दो लाख तक की डिडक्शन तो आप ट्वेंटी फोर बी में ले सकते हैं, बट अगर आपका इंटरेस्ट और ज्यादा है तो आप यहां पर भी डिडक्शन ले सकते हैं, ठीक है।
सर अगर किसी का इंटरेस्ट लेट से फॉर एग्जांपल 1.8 लाख है, किसी का इंटरेस्ट सिर्फ 1.8 लाख है, तो ईईए ले सकता है क्या? आंसर इज नो, वो तो सर 24 बी ही ले लेगा, 24 बी ही ले लेगा, ठीक है, क्योंकि वहां तक 2 लाख तक की लिमिट है। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी का इंटरेस्ट 2.4 लाख है, फिर वो क्या करेगा, 2 लाख की डिडक्शन तो 24 बी में ले लेगा हाउस प्रॉपर्टी की इनकम निकालते समय, और बाकी की जो 40,000 की डिडक्शन बची वो ईईए में ले लेगा, ठीक है। अगर किसी का इंटरेस्ट फॉर एग्जाम्पल 4 लाख है, इंटरेस्ट की बातें कर रहा हूं, अगर किसी का इंटरेस्ट 4 लाख है तो 2 लाख की का तो इंटरेस्ट वो 24 बी में ले लेगा, और बाकी का 2 लाख का कैसे ले पाएगा, सिर्फ 1.5 लाख ही ले पाएगा ईईए में, ठीक है, क्योंकि 1.5 लाख तक ही हम ईईए में ले सकते हैं। नेक्स्ट है इंटरेस्ट के बारे में 80 ईईबी। इंटरेस्ट अगर आप पे कर रहे हैं क्योंकि आपने लोन लिया है for electric vehicle, electric vehicle can be your two wheeler, three wheeler या फोर व्हीलर व्हीकल, कोई भी हो सकता है। तो अगर आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए लोन लिया है, मैक्सिमम डिडक्शन 1.5 लाख तक की आप यहां पर ले सकते हैं अगर आपने लोन लिया हो किसी बैंक से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या एनबीएफसी से। आप ध्यान देंगे एनबीएफसी ऊपर नहीं था, ऊपर नहीं था, ठीक है, वहां पे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लेना है या बैंक से लेना है। फिर यहां पर एनबीएफसी है, सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए आप नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी से लोन ले सकते हैं। कब लोन लेना है, सैंक्शन कब होना चाहिए, 1/4/19 से लेकर 31 मार्च 2023 तक, ठीक है, 2023 तक, ठीक है। एनडीए गवर्नमेंट फिर आ गई तो शायद हो सकता है ये बढ़ा दे ये डेट, ठीक है, बट 1/4/19 से लेकर 31 मार्च 23 तक अगर आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल परचेज किया है, टू व्हीलर, थ्री व्हीलर या फोर व्हीलर परचेज किया है, उसके ऊपर आप इंटरेस्ट पे कर रहे हैं तो 1.5 लाख की डिडक्शन आप ले सकते हैं, ठीक है। ये था इंटरेस्ट के बारे में। तो चार सेक्शन हमने पढ़े, 80E, डबल ई, ईईए और ईईबी। चलिए अब आते हैं 80G पर डोनेशन का। काफी ज्यादा आता रहता है, फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है एग्जाम में 80G के बारे में। इसमें एक बहुत छोटी सी अमेंडमेंट है जहां पर 100% का अमाउंट अलाउड होता था, तो वहां पर PM cares fund last year, ठीक है, जब लॉकडाउन हुआ था तो पीएम केयर्स फंड, फंड इंट्रोड्यूस किया गया, तो पीएम केयर्स फंड भी इसमें अब ऐड हो गया। बाकी चीजें एज इट इज हैं, बस एक छोटी सी एडिशन यहां पर हुआ है पीएम केयर्स फंड के बारे में। चलिए देखते हैं सेक्शन क्या कहता है 80G। 80G कहता है कि अगर आप डोनेशंस करेंगे, ठीक है, असेसी कौन हो सकता है यहाँ पर, इंडिविजुअल हो सकता है, एचयूएफ, एओपी, बीओआई, कंपनी, कोई भी असेसी चलेगा। बिकॉज डोनेशंस करने के लिए तो रिस्ट्रिक्ट नहीं करेंगे ना कि इंडिविजुअल के को ही डिडक्शन मिलेगी, ये डोनेशन तो कोई भी कर सकता है। तो 80G is applicable for any type of assessee. अगर आप डोनेशन करते हैं तो मैंने इसको चार क्वाड्रेंट में, चार ग्रुप्स में डिवाइड किया है।
First is 100% of the amount donated. जितना भी आप डोनेशंस करते हैं ऐसी जगह पर, इतनी जगह पर जितना भी आप कंट्रीब्यूट करते हैं, 100% डिडक्शन मिल जाएगी। यहां पर आप करेंगे तो 50% of the amount donated. Third और फोर्थ ये एरिया कहां पर है? अगर आप यहां पर डोनेशन देंगे तो 100% of the amount donated but subject to qualifying limit. आपको पता है क्वालिफाइंग लिमिट होती है, ठीक है, 10% ऑफ एडजस्टेड जीटीआई, उससे ज्यादा आप डोनेशन नहीं कर सकते हैं। तो यहां पर इन दोनों में क्वालिफाइंग लिमिट एप्लीकेबल होगी। तो एक बार चेक कर लेते हैं कि कहां कहां पर हम डोनेशन कर सकते हैं। सबसे पहले 100% ऑफ द अमाउंट डोनेटेड, यहां पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, जितना भी आपने अमाउंट डोनेट करा है, कंट्रीब्यूट करा है, 100% डिडक्शन मिल जाएगी। हाँ, प्लीज जो कंट्रीब्यूशन करें वो आप कैश में ना करें, it should be by account pay cheque, ठीक है, यूपीआई के थ्रू करें, ईसीएस के थ्रू करें, एनईएफटी, आरटीजीएस वगैरह के थ्रू करें, वो कैश में ना करें। मैक्सिमम जो कैश में कर सकते हैं वो है 2000 रुपीज। 2000 रुपीज तक तो कैश में कर सकते हैं, अगर 2000 से ज्यादा की डोनेशन करना चाहते हैं it should be other than cash. Okay, National Defence Fund, Prime Minister National Relief Fund, National Children Fund, National Foundation for Communal Harmony, कुछ अप्रूव्ड यूनिवर्सिटीज, जिला साक्षरता समिति, नेशनल स्पोर्ट्स फंड। यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग एरर हो गई है, मैं इसको ठीक कर दूंगा। ये दिस इज जिला साक्षरता समिति, National Sports Fund, National Cultural Fund, Swachh Bharat Kosh, Clean Ganga Fund, National Fund for Control of Drug Abuse, और रिसेंटली ऐड हुआ है पीएम केयर्स फंड। ऐसी जगह पर अगर कंट्रीब्यूशन देते हैं तो 100% ऑफ द अमाउंट डोनेटेड जितनी डिडक्शन मिल जाएगी। But Jawaharlal Nehru Memorial Fund, Indira Gandhi Memorial Fund, Rajiv Gandhi Foundation, याद हो गया होगा, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, और लास्ट है पीएम ड्रॉट रिलीफ फंड। यहां पर अगर कंट्रीब्यूशन करते हैं तो आपको 50% जितना भी कंट्रीब्यूशन करेंगे उसकी आधी डिडक्शन, 50% डिडक्शन मिल जाएगी 80G में। बट इन केस अगर आप ऐसी जगह पर अमाउंट कंट्रीब्यूट करते हैं तो यहां पर आपको डिडक्शन तो मिल जाएगी but subject to qualifying limit. एक क्वालिफाइंग लिमिट होती है। सबसे पहले क्वालिफाइंग लिमिट चेक कर लेते हैं। क्वालिफाइंग लिमिट आप कैसे निकालेंगे? क्वालिफाइंग लिमिट होती है ग्रॉस टोटल इनकम को एडजस्ट कीजिए, इसको हम कहते हैं एडजस्टेड जीटीआई, ठीक है। एडजस्टेड जीटीआई का 10% इज क्वालिफाइंग लिमिट, ये क्वालिफाइंग लिमिट के बराबर होता है। एडजस्टेड जीटीआई कैसे निकलता है? जीटीआई तो सबको पता है, ठीक है, अपने पांचों हेड ऐड कीजिए plus your clubbing and set off minus कीजिए तो जीटीआई आ जाता है। जीटीआई में से 80C से लेकर 80U तक की जितनी भी डिडक्शन है सब माइनस कर दीजिए एक्सेप्ट 80G, because 80G तो आप कंप्यूट ही कर रहे हैं। तो लिखा हुआ है जीटीआई में से माइनस कीजिए ऑल डिडक्शंस अंडर चैप्टर 6 से एक्सेप्ट 80G। और क्या माइनस कीजिए? एसटीसीजी, ठीक है, एसटीसीजी किसी भी तरह का एसटीसीजी, वो ट्रिपल वन ए वाला भी हो सकता है, शेयर्स वाला, वो भी माइनस कीजिएगा। एलटीसीजी, LTCG चाहे 112 वाला हो या 112A शेयर्स वाला हो, वो भी माइनस करना है आपको। कैजुअल इनकम भी माइनस करनी है क्या? The answer is no, casual income minus नहीं करनी है यहाँ पर। तो सिर्फ for the purpose of adjusted GTI, GTI minus all deductions under chapter 6A except 80G minus STCG minus LTCG, ठीक है, ये आपका एडजस्टेड जीटीआई आ जाएगा। इसका आप 10% कर लीजिएगा, that would be your qualifying limit, ये आपकी क्वालिफाइंग लिमिट आ जाएगी। तो अगर आपने ये थर्ड वाली जगह पर अमाउंट कंट्रीब्यूट कर, करा है for promotion, for family planning या इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन को पैसे दिए हैं, तो जितने भी पैसे दिए हैं 100% ऑफ द अमाउंट डोनेटेड और 100% of the qualifying limit. Qualifying limit जितनी भी आई आपकी 10% ऑफ एडजस्टेड जीटीआई, उसका 100%, 100% ऑफ अमाउंट डोनेटेड, 100% ऑफ क्वालिफाइंग लिमिट, ठीक है, which ever is lower deduction आपको मिल जाएगी। और लास्ट जगह पर अगर आप डोनेट करते हैं अदर इंस्टीट्यूशंस, जो अदर इंस्टीट्यूशंस हैं या अदर एनजीओज हैं, अदर चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस हैं जो लोग 80G में रजिस्टर्ड हैं, अगर आप उनको भी डोनेशन करें, जैसे बहुत सारी एनजीओज हैं वहां पर हम डोनेशन कर सकते हैं, जैसे आर्ट ऑफ लिविंग फाउंडेशन है, पतंजलि फाउंडेशन है, अगर आप यहाँ पर डिडक्ट डोनेशन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इस कैटेगरी में आएंगे जहां पर हमें डिडक्शन मिलती है 50% ऑफ द अमाउंट डोनेटेड और 50% ऑफ द रिमेनिंग क्वालिफाइंग लिमिट। ये इंपॉर्टेंट है बात है, 50% of the remaining qualifying limit. Remaining qualifying limit का मतलब क्या हुआ? फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी क्वालिफाइंग लिमिट आई, क्वालिफाइंग लिमिट क्या होती है? एडजस्टेड जीटीआई का 10%। लेट्स से हमारा एडजस्टेड जीटीआई आया 20 लाख, ठीक है, तो क्वालिफाइंग लिमिट कितनी हुई उसका 10%, तो क्वालिफाइंग लिमिट बन गई 2 लाख, 10% ऑफ 20 लाख, 2 लाख हमारी क्वालिफाइंग लिमिट बन गई है, ठीक है। और let's say qualifying limit is now 2 lakh, इतना समझ में आ गया? ओके। अब मान लेते हैं कि किसी ने यहां पर इस जगह पर पैसे दिए 80,000 रुपए, 80,000 रुपीस, तो यहां पर हमें कितनी डिडक्शन मिलेगी? 100% ऑफ द अमाउंट डोनेटेड, ठीक है, तो 100% ऑफ 80,000, ठीक है, दैट इज 80,000 रुपीस, और 100% of qualifying limit, qualifying limit का 100%, क्वालिफाइंग लिमिट हमारी लेट से 2 लाख आ गई थी, तो 2 लाख का 100% इज 2 लाख, ठीक है, 2 लाख का 100% इज 2 लाख, ओके, कितना आएगा? 80,000 या 2 लाख, विच एवर इज लोअर, 80,000। अब यहां पर हमारा 80,000 की डिडक्शन हमने ले ली है। अब प्लीज देखिए कि हमारी रिमेनिंग क्वालिफाइंग लिमिट कितनी बची है, बिकॉज इसके लिए आपको देखना है लास्ट पार्ट के लिए कि आपकी रिमेनिंग क्वालिफाइंग लिमिट कितनी बची है, बिकॉज आपकी क्वालिफाइंग लिमिट ओरिजिनली 2 लाख थी और उसमें से 80,000 एग्जॉस्ट हो चुकी है, यूज हो चुकी है, तो now your remaining qualifying limit is 1.2 lakh, 1,20,000। Clear है? तो 1,20,000 आपकी क्वालिफाइंग लिमिट है, उसका 50%, सिर्फ 50%। तो यहां पर आप जितना भी अमाउंट डोनेट करें, करते हैं, जैसे कि किसी religious place, temple, gurdwara, mosque, ठीक है, चर्च के रिनोवेशन के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए नहीं, ये नहीं, रिनोवेशन के लिए आप पैसे देते हैं, या फिर किसी भी दूसरे इंस्टीट्यूशन जो 80G में रजिस्टर्ड है उन लोगों को अगर आप पैसा देते हैं तो जितना भी पैसा दिया उसका 50% और जितनी भी रिमेनिंग क्वालिफाइंग लिमिट बची है उसका 50%। ठीक है, तो ये आपका 80G होता है। 2000 से ज्यादा अगर आप पेमेंट करना चाहते हैं तो प्लीज कैश में ना करें। सर अगर किसी को 3000 पेमेंट कर दी, 2000 कैश में कर दी और 1000, अ, हमने चेक से कर दी तो अलाउड होता है? नहीं, 2000 से ऊपर की पेमेंट हमेशा अदर देन कैश होनी है। 2000 से ऊपर की पेमेंट आपको करनी होगी अदर देन कैश। किसी को अगर फॉर एग्जांपल किसी जगह पर आप डोनेट करना चाहते हैं 1500, 1800, 1900, 2000 तक, वहां पर आप कैश दे सकते हैं। ठीक है, अगर आपको 2000 से ज्यादा पे करने हैं, नॉट इन कैश। कैश में पे किया तो सर जितना एक्सेस है वो डिसअलाउ होगा, पूरा डिसअलाउ हो जाएगा फिर। जैसे कि अगर आपने 3000 में से आधी पेमेंट आपने कैश में कर दी, आधी पेमेंट अदर देन कैश करी है, तो कितना अलाउड होगा? कुछ भी अलाउड नहीं होगा उस केस में। ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट, सॉरी, उस केस में 3000 की अगर आपने पेमेंट कर दी है 1500 कैश में, 1500 अदर देन कैश में, तो सिर्फ जितना अदर देन कैश किया है वही अलाउड होगा। चेक से पेमेंट की है वो अलाउड होगा, कैश वाला अलाउड नहीं हो पाएगा। ठीक है, कैश में अलाउड नहीं होता है कुछ भी चीजें। कमिंग बैक, सेक्शन 80 डबल जी, 80 डबल जी होता है रेंट पेड का। अगर इंडिविजुअल अपने घर का रेंट पे कर रहा है, फॉर एग्जांपल वो किसी शहर में रहता है या किसी शहर में जॉब करता है या बिजनेस करता है और वहां पर उसका खुद का घर नहीं है, उसका खुद का घर नहीं है, उसके स्पाउस का घर नहीं है वहां पर, ठीक है, जिस एचयूएफ को वो बिलोंग करता है उसका घर नहीं है, ठीक है, तो वहां पर अगर वो रेंट पे करता है तो उसको डिडक्शन मिल जाती है। सर रेंट पे करने की तो हमने एचआरए में भी पढ़ते हैं, तो जिन लोगों को एचआरए मिलता है उनके तो एचआरए के हिसाब से डिडक्शन मिलती है जो हम सैलरी में पढ़ते हैं, बट जिन लोगों को एचआरए नहीं मिलता, जिन लोगों को एचआरए नहीं मिलता उन लोगों के लिए डिडक्शन है। तो 80 डबल जी की डिडक्शन मिलेगी in respect of rent paid. ठीक है, eligible assessee would be individual, individual assessee होना चाहिए। कंडीशन क्या है, एचआरए आपको ना मिलता हो, क्योंकि अगर आपको एचआरए भी मिलता है तो फिर तो हम एचआरए में डिडक्शन ले लेते हैं। एचआरए में कैसे डिडक्शन लेते हैं, सैलरी में कैसे लेते थे, एक्चुअल एचआरए, ठीक है, उसमें से माइनस करते थे least the following, least the following मतलब एक्चुअल अमाउंट ऑफ एचआरए, ठीक है, rent paid minus 10% of retirement benefit salary, या फिर 40% या 50% of the salary as the case में, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई में है तो 50% ऑफ द सैलरी लेते थे। आई बिलीव एचआरए वाली बातें आपको याद रहेंगी, ठीक है, वो है ना एचआरए वाली बातें याद है। Coming back, 80 double G in respect of rent paid, अगर इंडिविजुअल रेंट पे कर रहा है, प्रोवाइडेड उसको एचआरए नहीं मिलता, उसका खुद का घर उस जगह पर नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल वो दिल्ली में रेंट पे कर रहा है तो दिल्ली में उसका खुद का घर नहीं होना चाहिए, उसके स्पाउस का नहीं होना चाहिए, उसका माइनर चाइल्ड का घर नहीं होना चाहिए, जिस एचयूएफ को वो बिलोंग करता है उसका घर वहां पर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अब आपको ये डिडक्शन मिल जाएगी। कितनी डिडक्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी ज्यादा सिमिलर है जो एचआरए में डिडक्शन मिलती थी उसके काफी सिमिलर है।
कितनी डिडक्शन मिलेगी हमें? Actual rent minus 10% of adjusted GTI, actual rent minus 10% of adjusted GTI. थोड़ा थोड़ा एचआरए जैसी है, एचआरए में क्या मिलता था? डिडक्शन एक थी actual rent paid minus 10% of salary, ठीक है। सैलरी में मतलब basic salary, DA forming part, fix percentage commission on turnover हुआ करता था। यहां पर है rent paid minus 10% of adjusted salary ना होकर एडजस्टेड जीटीआई। एडजस्टेड जीटीआई कैसे निकालेंगे? ऑलमोस्ट सिमिलर तरीके से निकलेगा जैसे हमने 80G में निकाला था। एडजस्टेड जीटीआई, जीटीआई माइनस सभी Deductions Chapter 6 से की 80C से लेकर 80U तक, एक्सेप्ट 80 डबल जी। 80 डबल जी की डिडक्शन से पहले सारी डिडक्शन माइनस कर दीजिएगा, एसटीसीजी और एलटीसीजी माइनस कर दीजिएगा, ये आपका एडजस्टेड जीटीआई आएगा। तो rent paid minus 10% of adjusted GTI. फिर क्या है? 25% ऑफ एडजस्टेड जीटीआई। वहां पर क्या होता था? 40% ऑफ सैलरी होता था एचआरए में, 40 या 50 एज द केस में भी। यहां पर रहेगा 25% ऑफ एडजस्टेड जीटीआई। और लास्ट है फिक्स्ड अमाउंट है 5000 रुपीज पर मंथ, यानी कि पूरे साल का अगर रेंट पे करा है 5000 इंटू 12 हो जाएगा 60,000 रुपीज लिमिट है, पर प्लीज आप पर मंथ के हिसाब से ही अकॉर्डिंगली याद कीजिएगा 5000 पर मंथ, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ जाता है ये बातें, तो प्लीज आप ये कंडीशंस, ये डिडक्शंस का अमाउंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। This was 80 double G. 80 GGA, अगर असेसी डोनेट करता है फॉर साइंटिफिक रिसर्च या रूरल डेवलपमेंट के लिए, सो साइंटिफिक रिसर्च वगैरह के लिए तो हमने सेक्शन 35 में पढ़ा था। 35 में उन लोगों को मिलता है जिनका बिजनेस है, जिनका बिजनेस या प्रोफेशन से इनकम आती है, वो लोग सेक्शन 35 वगैरह में जा सकते हैं, या रूरल डेवलपमेंट के लिए सीसीए वगैरह होता है, 35 सीसीए, आप वहां पर जा सकते हैं। बट इन केस अगर assessee doesn't have income from PGBP, अगर उसकी पीजीबीपी से इनकम नहीं आ रही है, इन केस असेसी की इनकम पीजीबीपी से नहीं आ रही है, तो वो 80 जीजीए में डिडक्शन ले सकता है 100%, बट उसकी पीजीबीपी से इनकम ना आ रही हो। और 2000 से ज्यादा, पहले 10,000 हुआ करता था, now it is 2000, 2000 से ज्यादा अगर आपको पैसे पे करने हैं तो प्लीज कैश में मत कीजिएगा, it should be other than cash, ठीक है। 80 जीजीबी और जीजीसी को दोनों को हम एक साथ पढ़ सक-, पढ़ सकते हैं अगर हम कंट्रीब्यूट करते हैं टुवर्ड्स पॉलिटिकल पार्टी, ठीक है। पॉलिटिकल पार्टी के ब्रोशर्स में, कैटलॉग्स में, ठीक है, उनके होर्डिंग्स में वगैरह में एडवर्टीजमेंट भी देते हैं। आपको पता है पीजीबीपी में एक्सपेंस नहीं माना जाता है, पीजीबीपी में एक्सपेंस डिसअलाउड होता है, बट उसकी डिडक्शन यहाँ पर मिल जाती है जीजीबी और जीजीसी में। जितना भी आप अमाउंट पे करते हैं उसका 100% ऑफ द अमाउंट डोनेटेड। दो सेक्शंस क्यों हैं? सिंपल है, कंपनी असेसी के लिए जीजीबी बना हुआ है, अदर देन कंपनी असेसी के लिए जीजीसी है, बट दोनों में बात सेम लिखी है, 100% of the amount contributed towards political party, ठीक है। ये 80G के बारे में था।
आगे मैं आता हूं eighty double J double A, ठीक है, eighty I, I A, I B वगैरह वाले सेक्शन CA Inter के कोर्स में नहीं है, but CMA intermediate, CS executive के कोर्स में है, तो मैंने उनको अलग से डिस्कस किया है। अभी मैं करूंगा, यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने I A, I A B, I A C वगैरह सेक्शन डिस्कस किए हैं। ये वाला जो चार्ट है, ये पेज है, ये CA Inter के कोर्स में नहीं रहेगा, तो अभी मैं थोड़ी देर में इसको डिस्कस करता हूँ। CA Inter के कोर्स में यहाँ तक ही सेक्शंस होंगे, ये लास्ट पेज है फॉर CA Inter, ये सभी स्टूडेंट्स के लिए सेम है, बट CMA और CS स्टूडेंट्स के लिए एक पेज अभी और करना है हमें, ठीक है, okay. First come to eighty double J double A. Eighty double J double A मिलता है अगर असेसी के अकाउंट्स ऑडिट होना लायबल है, ठीक है, अगर वो ऑडिट की फोर्टी फोर ए बी की कंडीशंस में आता है कि उसका टैक्स ऑडिट होना जरूरी है, तब वो eighty double J double A की डिडक्शन ले सकता है। ये किस लिए मिलती है कि अगर आप नए एम्प्लॉयज रिक्रूट करते हैं, ठीक है, नए एम्प्लॉयज रिक्रूट करने का मतलब है कि आपके जो लास्ट ईयर एम्प्लॉयज थे उससे एक्स्ट्रा अगर आपने एम्प्लॉयज रिक्रूट किए हैं तो आपको डिडक्शन ये मिल जाती है। पहले ये सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को मिला करती थी, but now it is for all, ठीक है, जिन लोगों के भी लिए, जिन लोगों के अकाउंट्स ऑडिट होना जरूरी है, लायबल फॉर ऑडिट है अंडर सेक्शन 44 ए बी। कितनी डिडक्शन मिलेगी? जितने वो एक्स्ट्रा एम्प्लॉयज, जितने वो एक्स्ट्रा एम्प्लॉयज को रेम्यूनरेशन पे कर रहे हैं, ठीक है, उसका थर्टी परसेंट, उसका थर्टी परसेंट आप डिडक्शन ले सकते हैं eighty double J double A में। इंपॉर्टेंट सेक्शन है, एग्जामिनेशन पर्पज से इंपॉर्टेंट रहता है ये सेक्शन। तो आपने जितना भी न्यू वर्कमैन को आप पैसे पे कर रहे हैं उसका थर्टी परसेंट, ठीक है, थर्टी परसेंट डिडक्शन मिल जाएगी। और जिस साल आपने ऐसे वर्कमैन रिक्रूट किए हैं उस साल आपको डिडक्शन मिल जाएगी, और दो साल और, कुल मिला के तीन साल तक आप ये डिडक्शन ले सकते हैं जितने भी आपने नए वर्कमैन एम्प्लॉय किए हैं तो, ठीक है। यहाँ पे वर्कमैन का मतलब क्या है? वर्कमैन का मतलब है एक रेगुलर एम्प्लॉय हो, कैजुअल एम्प्लॉय ना हो, ठीक है। कैजुअल एम्प्लॉय नहीं है कि आपने कभी भी रखा और कभी भी निकाल दिया, it must be a regular, he must be a regular employee, जिसको आप पच्चीस हजार से ज्यादा का सैलरी ना पे कर रहे हो वो यहां पर आएंगे। अगर आप पच्चीस हजार से ज्यादा की सैलरी पे कर रहे हैं उन लोगों के लिए डिडक्शन नहीं है। बेसिक मोटिव क्या है? मोटिव ये है, गवर्नमेंट चाहती है कि जिन, जो लोग बहुत ज्यादा स्किलफुल नहीं है उन लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट मिले, उन लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट मिले। देखिए, अगर कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा स्किलफुल है, एजुकेटेड है, क्वालिफाइड है, उसकी सैलरी तो पच्चीस हजार से ऊपर होगी। तो मेनली यहां पर मोटिव है जो नॉर्मल लोग हैं उन लोगों को भी एम्प्लॉयमेंट मिले। तो सैलरी अगर आपकी पच्चीस हजार पर मंथ से ज्यादा है तो डिडक्शन नहीं मिलेगी, उन लोगों के लिए मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल मैंने ट्वेंटी नए एम्प्लॉयज रखे, ट्वेंटी नए एम्प्लॉयज रखे, इसमें से पांच एम्प्लॉयज की सैलरी पच्चीस हजार से ज्यादा है, इन लोगों के लिए नहीं मिलेगी। बट इसमें से 15 एम्प्लॉइज ऐसे हैं जिनकी सैलरी 25,000 रुपीज तक है, उन लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। ठीक है, कितनी डिडक्शन मिलेगी? जितना भी मैं उनको रेम्यूनरेशन पे की है इस साल उसका 30% तक आप डिडक्शन ले सकते हैं। रेगुलर एम्प्लॉयज होने चाहिए, आपके प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूट कर रहे हो, पता चल जाएगा रेगुलर एम्प्लॉयज हैं या नहीं है, तो प्रोविडेंट फंड में वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं और साथ साथ में मिनिमम उन लोगों ने 240 डेज हमारे इस ईयर में काम किया है, ठीक है। मतलब कैजुअल एम्प्लॉयज नहीं होने चाहिए, रेगुलर हैं जिन्होंने जिन्होंने मिनिमम 240, 240 डेज बोले तो ऑलमोस्ट 8 महीने, ठीक है, डिवाइड बाय 30 करेंगे तो 8 महीने आएगा। प्लीज 8 महीने की तरह याद मत कीजिएगा, 240 डेज के टर्म्स में ही आपको याद करना है। तो मिनिमम 240 डेज उन्होंने काम किया हो, बट इन केस अगर हमारा बिजनेस है अपैरल का, मतलब क्लोथिंग का, फुटवेयर का या लेदर बिजनेस है, वहां पे 150 डेज भी चलेगा, वहां पर 150 डेज भी चलेगा। सर फॉर एग्जाम्पल अगर किसी ने, ये पूछा नहीं जा सकता बट फिर भी ये पार्ट है इस पर्टिकुलर सेक्शन का, अगर फॉर एग्जाम्पल हमने एक नया एम्प्लॉय रिक्रूट करा है सर, उसकी सैलरी भी 25,000 से कम है, ठीक है, रेगुलर बेसिस पे था बट इस साल के एंड में हमने रिक्रूट किया है, इस साल के एंड में रिक्रूट करा है और उसके वो 240 डेज या 150 डेज एज द केस में भी वो पूरे नहीं हुए, तो क्या डिडक्शन मिल जाएगी? इस साल नहीं मिलेगी बट आगे वाले जो 3 साल आएंगे उस साल आप डिडक्शन ले सकते हैं उनके लिए, ठीक है। सो 80 double J double A is again important. QQB और आरआरबी दोनों सिमिलर टाइप ऑफ सेक्शन है, ज्यादातर हम देखते हैं सारी कंडीशन सेम है। क्यूक्यूबी किसको मिलता है? ऑथर्स को, ठीक है। अगर आप एक रेसिडेंट इंडिविजुअल हैं और आपकी बुक्स लिखने से इनकम आती है, कौन सी इनकम? रॉयल्टी इनकम अगर आती है तो आपको 80 क्यूक्यूबी की डिडक्शन मिल जाती है। किसको मिलती है? रेसिडेंट इंडिविजुअल को। कितनी डिडक्शन मिलेगी? जितनी भी आपकी रॉयल्टी की इनकम होती है, जितनी भी आपकी रॉयल्टी की इनकम, रॉयल्टी इनकम कैसे मिलती है? जितना भी पब्लिशर से पैसे आते हैं माइनस योर एक्सपेंसेस, तो जितना भी रॉयल्टी की इनकम है और रुपीज 3 लाख, मतलब 3 लाख मैक्सिमम है और rupees 3 lakh whichever is lower, तो आप 3 लाख से ज्यादा की डिडक्शन नहीं ले सकते इनकेस अगर हम हमारी रॉयल्टी फ्रॉम बुक से आ रही है। बुक्स का मतलब बुक्स है, अगर आपको ने कोई मैगजीन में आर्टिकल लिखा, जनरल लिख, लिख दिया, न्यूज़पेपर में कोई आर्टिकल लिख दिया, ठीक है, या टेक्स्ट बुक, ठीक है, एनसीईआरटी वगैरह की बुक्स लिखी है, वो यहाँ पर बुक्स इंक्लूड नहीं किया जाएगा, उनको नहीं लिया जाएगा, ठीक है। नॉर्मल जो बुक्स होती हैं, ठीक है, कोई नॉवल है, कोई फिक्शन है, कोई साइंस की, लिटरेचर की, आर्ट्स की, टेक्स्ट की बुक है, टेक्स्ट, टेक्स्ट बुक नहीं, टेक्स्ट बुक नहीं, ठीक है, टेक्स्ट की बुक लिखी है, मिल जाएगा, ठीक है। Text book, pamphlets, newspaper, magazine, journal, इन सब में अगर आपने कुछ भी आर्टिकल वगैरह लिखे हैं वो सब अलाउड नहीं होता है, ठीक है। और दूसरा, अगर आपकी रॉयल्टी इंडिया के बाहर से आती है तो भी अलाउड है, प्रोवाइडेड कंडीशन ये है कि वो रॉयल्टी 6 मंथ्स के अंदर आ जाए, जैसे ही ईयर खत्म होता है उसके 6 मंथ्स के अंदर वो रॉयल्टी आपको रिसीव हो जाए, that too in foreign currency, foreign currency में आपके पास रॉयल्टी आनी चाहिए, ठीक है। इनकेस अगर ये रॉयल्टी आपकी regular type of royalty, regular type of royalty मतलब हर साल आती है, एक दो तरह की रॉयल्टी होती है, तो लमसम और एक रेगुलर। लमसम क्या होता है कि आपने एक बुक लिखी, पब्लिशर को पसंद आई, पब्लिशर कहता है कि ये लीजिए 10 लाख रुपए बस, अब मैं इसकी कितनी भी आपसे कॉपीज इसकी प्रिंट करूं आप मेरे पास नहीं आएंगे, मैं आपको 10 लाख दे रहा हूं lump sum amount, that's it, अब आगे आपको कुछ नहीं मिलेगा। ये तो होती है लमसम रॉयल्टी। रेगुलर रॉयल्टी होती है जब जितनी जितनी आपकी बुक्स प्रिंट होती रहती हैं उस हिसाब से आपको पब्लिशर पैसे पे करता रहता है। तो इनकेस अगर रॉयल्टी रेगुलर आ रही है तो एक बात और इंपॉर्टेंट है, ये बात याद रखिएगा, इनकेस रेगुलर रॉयल्टी है, लमसम नहीं, रेगुलर रॉयल्टी है, तो जब आप ये डिडक्शन दीजिएगा, जब ये आप डिडक्शन दीजिएगा और जब आप रॉयल्टी इनकम कंप्यूट करते हैं, ठीक है, तो जितनी भी रॉयल्टी से आपको पैसे मिल रहे हैं वो 15% of the value of book sold से ज्यादा नहीं होने चाहिए। 15% of the value of book sold से, तो I believe आपको 15% वाली बात याद आ गई होगी। ये बात क्यूक्यूबी में रॉयल्टी ऑफ बुक्स में है, 15% वाली बातें, आरआरबी में नहीं है ऐसी बातें, ठीक है, आरआरबी में ऐसी बातें बिल्कुल भी नहीं है। आरआरबी थोड़ा और ज्यादा सिंपल है इससे। आरआरबी, क्यूक्यूबी और आरआरबी में दोनों में एक सिमिलरिटी क्या है, दोनों रॉयल्टी के सेक्शन है। क्यूक्यूबी होता है बुक्स के ऊपर रॉयल्टी, आरआरबी होता है अदर देन बुक्स के ऊपर, जो आप दूसरे पेटेंट्स वगैरह कॉपीराइट्स कराते हैं उसके अगर आपको रॉयल्टी मिल रही है तो that is again your income, और इसकी आप डिडक्शन ले सकते हैं। आरआरबी में रेसिडेंट इंडिविजुअल को मिल जाती है जितना भी आपको प्रॉफिट हो रहा है या फिर 3 lakh rupees whichever is lower, मतलब मैक्सिमम 3 लाख तक की आप यहाँ पर डिडक्शन ले सकते हैं। इंडिया के बाहर से रॉयल्टी आ रही है तो 6 मंथ्स के अंदर आ जाए from the end of the previous year, और साथ साथ में फॉरेन करेंसी में आए, ठीक है। दोनों ही सेक्शन इंपॉर्टेंट है, क्यूक्यूबी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो मैं चाहूंगा कि आप एक दो क्वेश्चन क्यूक्यूबी के जरूर ट्राई कर लीजिएगा। टीटीए, टीटीबी अगेन इंपॉर्टेंट, छोटे छोटे सेक्शन है बट आते रहते हैं बहुत, आपके फुल फ्लेज जब क्वेश्चन आता है तो उसमें एक दो एडजस्टमेंट आ जाती हैं। टीटी, चलो चलिए टीटीबी पहले डिस्कस कर लेता हूं। टीटीबी होता है सीनियर सिटीजन के लिए, सीनियर सिटीजन ऑब्वियसली रेसिडेंट होना चाहिए। ये लोग अगर किसी भी बैंक में, कोऑपरेटिव बैंक में या पोस्ट ऑफिस में अपना डिपॉजिट करते हैं, deposit can be in the form of fixed deposit हो सकता है, रिकरिंग डिपॉजिट हो सकता है, सेविंग अकाउंट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो अगर ये बैंक में, कोऑपरेटिव बैंक में, पोस्ट ऑफिस में किसी भी तरह का डिपॉजिट जब करते हैं, किसी भी तरह का deposit, could be fixed deposit, क्योंकि ज्यादातर सीनियर सिटीजन वगैरह फिक्स्ड डिपॉजिट में बिलीव करते हैं, तो जब ये लोग डिपॉजिट करते हैं तो इनको जो भी इंटरेस्ट मिलता है वो उनकी आईएफओएस की इनकम होगी, बट 50,000 रुपीज तक की ये डिडक्शन ले सकते हैं। तो यहाँ पर 50 जितना भी इंटरेस्ट मिला या 50,000 रुपीज की मैक्सिमम डिडक्शन 50,000 रुपीज है, विच एवर इज लोअर, तो आप इतनी डिडक्शन ले सकते हैं। तो ये सीनियर सिटीजन के लिए बना है, रेसिडेंट सीनियर सिटीजन के लिए। बट अगर असेसी रेसिडेंट सीनियर सिटीजन नहीं है, ठीक है, रेसिडेंट सीनियर सिटीजन नहीं है, फिर भी उसको इंटरेस्ट की इनकम आती है फ्रॉम बैंक्स, तो वो डिडक्शन 80 टीटीए में ले सकता है। 80 टीटीए में देख लीजिए, मैंने साफ साफ लिखा हुआ है individual other than resident senior citizen.
क्योंकि सीनियर सिटीजन तो यहां पर आ गए हैं। तो 80 टीटीए में मिलती है डिडक्शन इंडिविजुअल को, obviously other than resident senior citizen और एचयूएफ को, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है, टीटीबी में, टीटीबी में किसी भी तरह का डिपॉजिट था, एफडी वगैरह भी था, रिकरिंग डिपॉजिट भी था, दूसरे तरह के डिपॉजिट्स भी थे, बट टीटीए में only and only saving account में, बैंक में आप सेविंग अकाउंट ओपन करा सकते हैं, कोऑपरेटिव बैंक में करा सकते हैं, पोस्ट ऑफिस में करा सकते हैं। तो जो भी saving account, saving bank account का इंटरेस्ट आता है वो यहां पर डिडक्शन मिल सकती है मैक्सिमम 10,000 तक, ठीक है, मैक्सिमम 10,000 रुपीज तक आप यहां पे डिडक्शन ले सकते हैं, ठीक है। तो टीटीए समझ में आ गया, ठीक है। Other than senior citizen, other than senior citizen plus HUF को इनको मिल जाता है 10,000 तक, बट यहां पर सेविंग अकाउंट है, बट टीटीबी में सेविंग अकाउंट वगैरह नहीं है। लॉजिक भी है क्योंकि टीटीबी सीनियर सिटीजन के लिए बना हुआ है, सीनियर सिटीजन जनरली अपना पैसा एफडी वगैरह में ज्यादा रखने पसंद करते हैं। ओके, 80U, ठीक है, 80U बिल्कुल 80 डबल डी जैसा है। डबल डी और यू में डिफरेंस क्या है? डबल डी में था डिसेबल डिपेंडेंट, असेसी के ऊपर कोई व्यक्ति डिपेंडेंट है जो डिसेबल है, तो 80 डी डी में हम डिडक्शन लेते थे फ्लैट 75,000 या फ्लैट 1,25,000 सीवियर डिसेबिलिटी के केस में। बट अगर असेसी खुद ही डिसेबल हो, अगर असेसी खुद ही डिसेबल है तो फिर वो डिडक्शन 80 यू में ले सकता है। अमाउंट सेम रहेगा, 75,000 की फ्लैट डिडक्शन, सीवियर डिसेबल है तो 1,25,000 की फ्लैट डिडक्शन मिलेगी, और ये डिडक्शन सिर्फ रेसिडेंट इंडिविजुअल के लिए ही रहेगी, ठीक है। आगे चलें, यहां पर CA Inter के स्टूडेंट्स यहां पर इस वीडियो को स्टॉप कर सकते हैं, उनके लिए डिडक्शन पूरा हो जाता है chapter. But CMA students and CS executive students, चलिए मेरे साथ अभी और आपको कुछ डिडक्शंस पढ़नी है, छोटी छोटी डिडक्शंस पढ़नी है, ठीक है। बहुत क्विकली हम खत्म करेंगे इनको। आ जाइए सेक्शन 80 आई ए पर। सेक्शन 80 आई ए कहता है कि अगर आपका किसी आ, कोई स्पेसिफिक बिजनेस है जो डील करता है इन डेवलपमेंट, ऑपरेशन या मेंटेनेंस ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी, जैसे कि रोड्स, डैम्स, वाटर सप्लाई, इस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, या फिर आपका बिजनेस है फॉर जनरेशन, ट्रांसमिशन या डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर, तो आप डिडक्शन ले सकते हैं। कितनी डिडक्शन मिलेगी? जितना भी प्रॉफिट्स आपका इस तरह के बिजनेस से आता है उसका 100% ऑफ द प्रॉफिट्स की डिडक्शन मिल जाएगी 10 कंसेक्यूटिव ईयर्स तक, 10 कंसेक्यूटिव ईयर्स तक। अब क्योंकि ऐसे बिजनेसेस क्या होते हैं, शुरू में इसमें बहुत ज़्यादा हैवी इन्वेस्टमेंट होती है और शुरू के ईयर्स में ज़्यादा प्रॉफिट आ नहीं पाते, इनफैक्ट लॉसेस भी होते हैं। तो क्या हम इनको शुरू के 10 ईयर्स तक डिडक्शन देंगे और अगर इनके लॉसेस आएंगे तो इनको फायदा नहीं होगा? तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने बोला है कि अगर आपका एक इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी का बिजनेस है जहां पर आप रोड, ब्रिज, रेल सिस्टम या हाईवे प्रोजेक्ट या वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट डेवलपमेंट का काम करते हैं, तो आउट ऑफ फर्स्ट 20 इयर्स, शुरू के 20 साल में से आप कभी भी शुरू कर सकते हैं, बट 10 कंसेक्यूटिव ईयर्स तक डिडक्शन मिलेगी। यानी कि अगर किस कोई व्यक्ति फिफ्थ ईयर से अपने डिडक्शन लेना शुरू कर, करता है तो उसको फिफ्थ, सिक्स, सेवेंथ, एट्थ इस तरीके से 10 साल तक उसको डिडक्शन मिल सकती है, ठीक है।
बट दूसरे बिजनेस हैं जैसे कि ट्रांसमिशन या डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर के लिए, तो शुरू के 15 साल में से 10 साल आपको चूज करने पड़ेंगे। आउट ऑफ 15, 10 कंसेक्यूटिव, जब कोई भी ईयर चूज करें तो it should be consecutive years. ठीक है, बहुत शॉर्ट में मैं ये अभी सेक्शन डिस्कस कर रहा हूं सिर्फ आपके रिवीजन पर्पस के लिए। इनकेस सेक्शन 80 आई ए भी कहता है that you are an undertaking which is engaged in the development of SEZ। आप एक SEZ developer हैं, ठीक है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन आप डेवलप करते हैं, तो जितने भी आपके प्रॉफिट्स आ रहे हैं आउट ऑफ फर्स्ट 15 इयर्स में से 10 साल चूज कीजिए। फर्स्ट ईयर से आप लेना चाहें तो फर्स्ट ईयर से लीजिए, second, third, fourth, fifth year से जब से आप लेना चाहें आप डिडक्शन शुरू कर सकते हैं, बट फिर वो 10 कंसेक्यूटिव ईयर्स ही रहेंगे। ठीक है, इसी तरीके से section 80 I A C, if you are an eligible startups, तो आपको शुरू के 10 साल में से 3 कंसेक्यूटिव ईयर्स में 100% तक की डिडक्शन मिल सकती है। और मैं आपको बता दूं इस तरह के सेक्शंस में सेक्शन 80 आई ए, आई बी, आई ए सी और जितने भी ये आई की सीरीज हैं, यहाँ पर बहुत हैवी डिडक्शन मिलती है, यहाँ पर बहुत हैवी डिडक्शन मिलती हैं। You have to get your accounts audited. आपको ये डिडक्शंस लेने के लिए इंपॉर्टेंट बात है, एमसीक्यू में आ सकता है, आपको ऐसी डिडक्शन लेने के लिए अपनी रिटर्न भी ड्यू डेट तक फाइल कर देनी चाहिए। अगर आप ड्यू डेट के बाद फाइल करते हैं, लेट रिटर्न फाइल तो हो सकती है, बट फिर ये डिडक्शंस नहीं मिलती हैं। ठीक है, इसी तरीके से 80 आई बी अगर इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग है अदर देन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, तो भी आपको डिडक्शन मिल जाएगी। ठीक है, यहाँ पर कुछ कैटेगरीज बनाई गई हैं। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग है इन जम्मू एंड कश्मीर, तो आपको कितनी डिडक्शन मिलेगी? 10 कंसेक्यूटिव ईयर्स तक आपको डिडक्शन मिल सकती है। और अगर आप एक कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं तो 12 ईयर्स तक आपको डिडक्शन मिल जाएगी। फर्स्ट 5 ईयर्स तक आपको 100% मिलेगी, रिमेनिंग ईयर्स तक रिमेनिंग या तो 5 बचेंगे या 7 बचेंगे। ठीक है, एज द केस में बिग बिगेस्ट 10 साल तक या 12 साल तक डिडक्शन मिल रही है। यहाँ पर फर्स्ट 5 ईयर्स तक तो 100% मिलेगी, रिमेनिंग ईयर्स में मिलेगी 25%, and in case you are a company तो फिर 30% मिलेगी डिडक्शन। ठीक है, रिमेनिंग ईयर्स में कंपनी असेसी है तो 30%, अदर देन कंपनी है तो 25%। Commercial production of mineral oil और नेचुरल गैस के बिजनेस में आप इन्वॉल्व हैं तो 7 कंसेक्यूटिव असेसमेंट ईयर्स तक आपको डिडक्शन मिल जाएगी 100%। और इन केस आपका बिजनेस है प्रोसेसिंग, प्रिजर्वेशन और पैकेजिंग ऑफ फ्रूट्स और वेजिटेबल्स और मीट, डेयरी प्रोडक्ट्स एटसेट्रा, तो आपको 10 कंसेक्यूटिव ईयर्स तक डिडक्शन मिल सकती है। कितनी? शुरू के फर्स्ट 5 ईयर्स तक तो 100% और रिमेनिंग ईयर्स में अगर कंपनी असेसिंग तो 30, अदर देन कंपनी है तो 25%। ठीक है, मैं आपको बता दूं जनरली देखिए सीए इंस्टीट्यूट ने तो इनको सेक्शंस को फाइनल में ही ले गए हैं। CMA और CS स्टूडेंट्स को भी मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि वो लोग भी इसको फाइनल में ही ले जाएं, ठीक है, क्योंकि ये CMA इंटर और एग्जीक्यूटिव स्टूडेंट से जनरली ये सेक्शंस नहीं पूछने चाहिए, उनके सिलेबस में नहीं होने चाहिए, बट फिर भी उनके सिलेबस में रखे गए हैं। बट जनरली आप देखेंगे इसमें से बहुत कम ऐसा होता है कि क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जनरली इससे क्वेश्चन पूछे नहीं जाते, बिकॉज इंस्टीट्यूट को भी पता है ये थोड़े से फाइनल लेवल के सेक्शन होने चाहिए, ठीक है। 80 I B A in case आपका बिजनेस है अफोर्डेबल हाउसिंग का, तो यहां पर भी डिडक्शन मिलेगी 100% of the profits. In case अगर आपका बिजनेस है और आप बिजनेस कर रहे हैं कुछ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में, कौन-कौन सी, हिमाचल प्रदेश में या उत्तरांचल में, तो आपको डिडक्शन मिलेगी 100% of the profits in first 5 years and remaining years में 25% डिडक्शन, कंपनी एसएससी के केस में 30%, ठीक है। आई अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं कुछ एलिजिबल आर्टिकल्स और things in north east states, north east state Arunachal Pradesh, ठीक है, मिजोरम, मेघालय एटसेट्रा, तो अगर आप नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में अगर आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं तो आपको 100% डिडक्शन मिल जाएगी फॉर 10 कंसेक्यूटिव ईयर्स तक, ठीक है। तो एक बार आप 80 आई से लेकर आई वाले सेक्शन मैंने बहुत ज़्यादा जल्दी कराए हैं सेक्शंस, वैसे तो ये बहुत बड़े-बड़े सेक्शंस हैं तो हम इसको रिवीजन वीडियो में तो नहीं कर पाएंगे, बट सिर्फ आपको, अ, एक बार याद कराने के लिए मैंने सेक्शन डिस्कस करे हैं। अदरवाइज मैं चाहूंगा कि आप इसको अपनी रेगुलर बुक से पढ़ें तो ज़्यादा आपको अच्छा रहेगा, बट हाँ for the purpose of revision आप जल्दी से अपना ये चार्ट रिव्यू कर सकते हैं, ठीक है। बट कंपैरेटिवली मैं फिर भी कहता हूं कि अगर ये सेक्शन को आप ना थोड़ा सा लास्ट में रखें तो ज़्यादा अच्छा है, क्वेश्चन आने के चांसेस कम रहते हैं। ऐसा मैं नहीं कह रहा कि नहीं आ सकता, आ तो देखिए कुछ भी सकता है, बट कंपैरेटिवली चांसेस कम रहते हैं। आप इससे जो पहले के सेक्शंस हमने डिस्कस किए थे वो सभी सेक्शंस इंपॉर्टेंट थे, वो सेक्शंस को आपको प्लीज ज्यादा ध्यान देना है, ठीक है। I am talking to CMA students and my CS executive students. Okay, eighty double J A, double J double A क्या था? न्यू वर्कमैन वाला, ठीक है, जहां पर आपको जितना भी रेम्यूनरेशन देते हैं 30% डिडक्शन मिलेगी। एट्टी जे जे ए है कि अगर आपका बिजनेस है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट का, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट का अगर आपका बिजनेस है तो आपको 5 इयर्स तक 100% जितना भी प्रॉफिट्स होगा 100% आपको डिडक्शन मिल जाएगी। एट्टी जे जे ए इंपॉर्टेंट है क्या सर? नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, not very important. Eighty M is very important, इसको आप मार्क कर लीजिए, ये अच्छा खासा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये नया सेक्शन इंसर्ट किया गया है। This is very important, eighty M. तो मुझे लगता है कि एटी एम आपसे पूछा जाना चाहिए। ये क्या होता है? ये होता है इंटर कॉर्पोरेट डिविडेंड का, बिकॉज नाउ यू अंडरस्टैंड कि डिविडेंड जब भी मिलेगा तो रिसीवर के हाथों में ये टैक्सेबल होता है। अब होता क्या है, लेट्स से There is a company A limited. A limited एक कंपनी है और इसके काफी सारे शेयर होल्डर्स हैं, जिसमें से एक मेजर शेयर होल्डर है बी लिमिटेड। ठीक है, हो सकता है ना एक कंपनी दूसरी कंपनी का शेयर होल्डर हो सकती है। तो ए लिमिटेड की एक शेयर होल्डर है बी लिमिटेड, ठीक है, और बी लिमिटेड के अपने शेयर होल्डर्स हैं, इसके काफी सारे शेयर होल्डर्स हैं, ये सब शेयर होल्डर्स हैं। सब लोगों को फैक्ट्स क्लियर हैं? So here it was A limited, it's a company. इसकी, इसके भी काफी सारे शेयर होल्डर्स हैं, जिसमें से एक शेयर होल्डर है बी, मेजर शेयर होल्डर है फॉर एग्जांपल बी लिमिटेड, और बी लिमिटेड के अपने शेयर होल्डर्स हैं। अब प्लीज मुझे बताइएगा, जब ए लिमिटेड आज डिविडेंड देती है, आज जब डिविडेंड अगर देते हैं, सीडीडी का कंसेप्ट तो है नहीं, अब कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स के तो कंसेप्ट नहीं है, तो आज बी लिमिटेड को टैक्स देना पड़ता है। तो बी लिमिटेड को इस डिविडेंड के ऊपर टैक्स देना पड़ता है because B limited is a share holder. और फिर अल्टीमेटली इसको ए लिमिटेड से डिविडेंड मिला और फिर बाद में बी लिमिटेड अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड दे देती है, ठीक है, अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड दे देती है। लेट्स से आई एज्यूम कि उसको ए लिमिटेड से लेट्स से 6 लाख रुपीस का डिविडेंड मिला इस साल, ठीक है, 6 लाख रुपीस का डिविडेंड मिला, और उसने फिर बाद में अपने शेयर होल्डर्स को भी डिविडेंड दे दिया लेट्स से 8 लाख रुपीस का, उसने 8 लाख रुपीस का अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड दिया। अब यही, अब इस 8 लाख में से ये 6 लाख भी होंगे जो इसको डिविडेंड मिला, उसने आगे वो डिस्ट्रीब्यूट कर दिया अपने शेयर होल्डर्स को। अब प्लीज बताइए, ये 6 लाख दो बार टैक्सेबल हो रहे हैं एक तरीके से। दो बार कैसे? ए लिमिटेड से जब मिला 6 लाख तब टैक्सेबल हुआ, और जब बी लिमिटेड ने अपने शेयर होल्डर्स को दिया 8 लाख, जिसमें से 6 लाख का भी पोर्शन था, वो अगेन यहां पर टैक्सेबल होगा। इसके लिए 80M आया, 80M आया और 80M हमें एक छोटी सी रिलैक्सेशन दे रहा है। 80M कहता है, वो इसके लिए आया, बी लिमिटेड के लिए आया, वो कहता है कि अगर आप एक डोमेस्टिक कंपनी है, अगर आप एक डोमेस्टिक कंपनी है और आपको किसी दूसरी कंपनी से डिविडेंड मिलता है, दूसरी कंपनी चाहे वो डोमेस्टिक हो या फॉरेन हो, कोई भी हो सकती है, जब आपको डिविडेंड मिलता है तो आप टैक्स देते हैं और बाद में आप यही डिविडेंड आगे डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं अपने शेयर होल्डर्स को। तो आपने जितना भी डिविडेंड आगे डिस्ट्रीब्यूट किया, ठीक है, आपको डिडक्शन मिलेगी 80M की। कितनी मिलेगी ध्यान से देखिएगा, बी लिमिटेड के बारे में मैं बातें कर रहा हूं, ठीक है, I am talking about B limited. B limited is a domestic company. आपको एक डिविडेंड का हम लोग यहां पर डिडक्शन देने वाले हैं। जितना भी आप डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं पहले उतना चेक कीजिए, वो बताइए कितना है। जितना भी आपको डिविडेंड रिसीव हुआ था वो बताइए, और maximum 5 lakh rupees, maximum 5 lakh rupees, इसमें से जो भी लीस्ट होगा वो आपको डिडक्शन मिलने वाली है। तो प्लीज इस केस में हम देखें कितना मिलेगा।
सबसे पहले बताइए बी लिमिटेड ने कितना डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट किया? 8 लाख रुपीस। तो 8 लाख इन्हों-, इन्होंने डिस्ट्रीब्यूट किया। कितना इनको रिसीव हुआ था? रिसीव हुआ था 6 लाख रुपीस। 6 लाख रुपीस रिसीव हुआ था, बट मैक्सिमम लिमिट है 5 लाख, विच एवर इज लोअर। तो इस केस में 5 लाख की डिडक्शन मिलने वाली है under section 80M to B limited, इस डोमेस्टिक कंपनी को। सब लोग समझ गए हैं? तो यहां पर साफ-साफ लिखा हुआ है 80M is inter corporate dividend. जब इनको इंटर कॉर्पोरेट एक कंपनी से डिविडेंड मिला और ये आगे फिर डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो इनको डिडक्शन मिल जाएगी। कितनी डिडक्शन मिलेगी? सबसे पहले जितना इन्होंने डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करा वर्सेस जितना रिसीव करा था। रिसीव किसी से भी कर सकते हैं, डोमेस्टिक कंपनी से कर सकते हैं, फॉरेन कंपनी से कर सकते हैं, किसी बिजनेस ट्रस्ट से किया, और rupees 5 lakh whichever is lower. यहां पर एक और बात ऐड कर लीजिएगा, जितना इन्होंने डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करा है वो भी देखा जाएगा, जितना डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट करा, जितना रिसीव हुआ और 5 lakh whichever is lower. Very important amendment 80M। ठीक है, तो यहां पर मुझे कुछ सेक्शंस डिस्कस करने थे जो specifically for my CMA students and CS executive students के लिए थे। ठीक है, so this was all about deductions. काफी स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे थे डिडक्शंस की, काफी स्टूडेंट्स डिमांड कर रहे हैं टीडीएस, अ, के प्रोविजंस की भी, तो आई अज्यूम कि मैं जल्दी ही आपको टीडीएस के प्रोविजंस भी दूंगा और फिर जीएसटी के कुछ, अ, रिवीजन स्पेसिफिकली, अ, बातें करता हूं तो ITC is important, registration is quite important. बाकी मुझे आप लोग बताइएगा कि आपको और किस चैप्टर का चार्ट रिवीजन चाहिए। चलिए मिलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye and take care.